व्हाट्सअप गाइज, इस वीडियो में मैं आप लोगों को गिट और गिटहब यूज़ करने का सही तरीका शुरू से लेके अंत तक बताऊंगा। इस वीडियो में मैं आपको पूरा गिट एक चीट शीट के साथ दूंगा और उस चीट शीट में मैं आपको सारे कमांड्स एक पेपर पे लिख के दूंगा। यानी कि मकसद मेरा ये रहेगा कि एक वीडियो रहेगा आपके पास और इसके बाद इस वीडियो को एक पेपर में समराइज़ कर दिया जाएगा, ताकि कभी भी कोई भी गिट कमांड आपको यूज़ करना हो या फिर गिटहब पे आपको कोई भी रिपो बनानी हो, आप आराम से बना सकें। इस वीडियो को देखने के बाद सिर्फ आप लोग को ये वीडियो और वो पेपर चाहिए, इसीलिए अभी फटाक से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। तो यार जिस जिसने लाइक किया थैंक यू सो मच। पहला सवाल ये कि यार ये गिट होता क्या है? तो यार गिट एक डिस्ट्रीब्यूटेड वर्जन कंट्रोल सिस्टम है। डिस्ट्रीब्यूटेड वर्जन कंट्रोल सिस्टम का मतलब कि सबके पास एक एक कॉपी रहती है पूरे के पूरे रिपो की। यानी कि अगर आपने कोई रिपो बनाई है, कोई प्रोजेक्ट बनाया है गिटहब पे, और उसके बाद मान लीजिए कि आपने अपने, या तो आपका जो गिटहब पे सर्वर था वो ख़राब हो गया और आपके कंप्यूटर में आपकी रिपो है तैयार, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, ऑलमोस्ट बिना कोई डेटा लूज़ किए वापस से आप लोग क्या कर सकते हैं, गिटहब पे डाल सकते हैं। बस आप कुछ सर्वर साइड हुक्स वगैरह जो है वो खो बैठेंगे, लेकिन अभी जो है हम लोग आराम आराम से सारी चीज़ों को लेंगे, आप टेंशन बिल्कुल मत लो। हम आराम से one step at a time लेकर गिट को सीखेंगे, क्या होता है, क्यों होता है, कैसे होता है। सबसे पहली चीज़ तो आ जाती है इंस्टॉलेशन इसका, तो चलो इंस्टॉल कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा गिट विंडोज़ और इंस्टॉल लिख दूंगा, ठीक है। मैं सिर्फ गिट विंडोज़ इंस्टॉल लिखूंगा तो पहला देखो लिंक आ गया git S C M dot com का। अगर ये नहीं आता है तो आप मैनुअली इस लिंक पर जा सकते हो। अब मैक के लिए क्या होता है, मैक के लिए भी आप लोग को जो है यहाँ पर मिल जाएगा। मैक में आप लोग जो आपका ये होम ब्रू होता है या फिर आपका एप्ट गेट के पैकेजेस होते हैं, लिनक्स के अंदर जो भी डिस्ट्रीब्यूशन है आपका, डेबियन है, फेडोरा है, जो भी है, गूगल सर्च करके आराम से निकालने की गिट कैसे प्राप्त करना है आपको अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए। मैं यहाँ पर 64 बिट विंडोज़ का जो सेटअप है यहाँ पर ये कह रहा है कि your download hasn't started, अगर नहीं हुआ तो कर लेना, मतलब ज़्यादा देखो नीचे मेरा डाउनलोड तो स्टार्ट हो चुका है तो मुझे कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अब ये गिट जो है ये एक सॉफ्टवेयर है at the end of the day, तो आप लोग को इस बात का ध्यान रखना है कि ये एक सॉफ्टवेयर ही है, सॉफ्टवेयर से ज़्यादा बड़ी कोई चीज़ नहीं है। और ये जो है आप लोग किसी भी चीज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी तरह की फाइल्स के लिए, चाहे आप वेब डेवलपमेंट करते हो, चाहे आप लोग एंड्रॉयड ऐप्स बनाते हो, या फिर आप लोग जो है कोई कुछ डॉक्यूमेंट्स के साथ काम करते हो, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। कोई लिमिटेशन नहीं है, बस कुछ कमांड्स आप लोग को आनी चाहिए। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग कहेंगे कि यार गिट के कमांड्स हम क्यों सीखें जब जी ओ आई ऐसी यूटिलिटीज़ अवेलेबल हैं। तो यार आप लोग अगर गिट को कमांड लाइन से चलाना सीखेंगे एज अ प्रोग्रामर तो आप लोग के लिए सबसे अच्छा रहेगा, ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोल आपके हाथ में रहेगा। और मेरे पास सवाल आते हैं कि यार ये गिट होता क्या है, तो मैं आप लोग को बताता हूँ ये गिट क्या होता है। गिट सिंपली क्या करता है, आपके जो चेंजेस हैं उनको सेव करता है। यानी कि मान लीजिए 10 लोग एक ही सॉफ्टवेयर पे काम कर रहे हैं। अब मान लो मैंने बनाया ये पेज, किसी और ने बनाया ये पेज। अब मान लो उसने ठीक करके यहाँ पर गिट की जगह गिट एस सी एम लिख दिया, तो क्या होगा कि वो जो गिट है वो बड़े आराम से, बड़ी चतुराई के साथ सिर्फ वो चेंज को सेव करेगा और मुझे मौका देगा कि कभी भी मैं अपने चेंज को हटा के रिवर्ट कर दूं, इस बात को सेव करूँ कि किसने कौन सा चेंज किस तारीख को किया था और फिर कौन सा वर्जन बनाया था। तो ये सारी चीज़ें जो है हम देखेंगे गिट में कैसे की जाती हैं। हमारा गिट जो है यहाँ पर डाउनलोड हो गया है और इंस्टॉल होने के लिए तैयार बैठा है। मैंने क्लिक किया है अभी यहाँ पर और अब मैं इसको जल्दी से येस करके नेक्स्ट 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 करूँगा। आप लोग कहेंगे कि इसमें क्या होता है ना, बहुत सारे ऑप्शन ये देता है, तो मैं कहूँगा कि आप लोग सिंपली नेक्स्ट नेक्स्ट करके सिंपली इसको इंस्टॉल कर लें, जल्दी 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 करके, ठीक है। Simply as simple as that, कोई आप लोग को देखना नहीं है, ज़्यादा सोचना नहीं है। नेक्स्ट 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 नेक्स्ट। मैं आप लोग को बता रहा हूँ जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स हैं इसकी गिट एस सी एम की वो बेस्ट है। तो अभी यहाँ पर क्या है कि ये इंस्टॉल हो रहा है, तो मैं आप लोग से यही कह रहा था यार कि जो गिट होता है वो सिंपली जो चेंजेस हैं उनको सेव करता है। अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे स्टेजिंग एरिया क्या होता है, कमिट क्या होता है। अब यहाँ पर गिट को आसान बनाने के लिए और गिट को एक ऐसा टूल बनाने के लिए कि आपकी चेंजेस को बहुत एफिशिएंटली सेव करे, आपको बिना प्रॉब्लम क्रिएट करे। तो ये सारे काम करने के चलते क्या होता है कि थोड़ी सी चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड हो जाती हैं, जैसे स्टेजिंग एरिया, कमिट। इसीलिए ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ और चीट शीट मैं आप लोगों को देने वाला हूँ। तो यहाँ पर देखो गिट मेरा जो है स्टार्ट हो गया। तो मैं रिलीज नोट्स तो व्यू नहीं करूँगा, मैं लॉन्च गिट बैश करूँगा। गिट बैश एक टर्मिनल होता है। अब आप लोग कहेंगे टर्मिनल क्या होता है, जैसे हमारा विंडोज़ पावर शेल है, हमारा कमांड प्रॉम्प्ट है, हमारा लिनक्स का टर्मिनल होता है, हमारा मैक का टर्मिनल होता है, उसी तरह विंडोज़ में गिट बैश एक तरह का टर्मिनल होता है जो कि यूनिक्स की तरह चलता है। यूनिक्स मतलब जैसे मैक है यूनिक बेस्ड है, जैसे हमारा लिनक्स है यूनिक बेस्ड है। यूनिक्स में कुछ इस तरह के कमांड्स चलते हैं, एल एस हो गया, पी डब्ल्यू डी हो गया। देखो यहाँ पर सी यूजर्स कुछ इस तरह दिखा रहा है। तो बेसिकली इसने यहाँ पर मेरा जो विंडोज़ है उसको लिनक्स की तरह बना दिया, उसके फाइल सिस्टम को मुझे ऐसा प्रतीत करा रहा है कि स्लैश सी में यूजर्स और हैरिस नाम का फोल्डर है वो मुझे यहाँ पर दिखा रहा है। तो यार अभी मैं यहाँ पर जो है ज़्यादा इन सब चीज़ों के बारे में बात नहीं करूँगा, बस मैं ये कहूँगा कि गिट बैश को आप एक टर्मिनल के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गिट बैश सिर्फ आपका ये गिट के लिए नहीं है, आप लोग और भी चीज़ें कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग जो है पाइथन चला सकते हैं गिट बैश से, आप लोग कई काम कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं बस यही आप लोगों से यहाँ पर कहना चाहता हूँ कि एक अच्छा टर्मिनल गिट बैश है। तो यार मैं अभी यहाँ पर जो है इसको एकदम बंद कर दूंगा गिट बैश को, और अब मैं आ जाऊंगा अपने डेस्कटॉप के अंदर। अब आप लोग कहोगे कि डेस्कटॉप के अंदर मैं क्यों आ रहा हूँ? मैं डेस्कटॉप के अंदर इसलिए आ रहा हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर एक फोल्डर बनाऊंगा और फोल्डर के अंदर मैं यहाँ पर लिखूंगा गिट इन वन वीडियो। अब यहाँ पर मैं सारी की सारी चीज़ें आप लोग को डेमोन्स्ट्रेट करूंगा। यहाँ पर एक और बात क्विकली मेंशन करना चाहता हूँ कि अगर आप लोग मैक में, लिनक्स में या कहीं पे भी हैं तो यहाँ तो आपको गिट ऑलरेडी इंस्टॉल्ड मिलेगा, या फिर आप लोग क्या कर सकते हैं उसको इंस्टॉल कर सकते हैं गूगल सर्च करके। इंस्टॉलेशन मैं एज्यूम करूँगा कि आप लोग जो है देख लेंगे। अब यहाँ पर मैंने गिट अभी यहाँ पर इस पॉइंट पर एकदम सेटअप कर दिया है। अब मान लो इस फोल्डर में मैं गिट खोलना चाहता हूँ तो मैं सिंपली यहाँ पर राइट क्लिक करूँगा, राइट क्लिक करके गिट बैश here लिखूंगा। बैश टर्मिनल होता है और जो जी यू आई होता है वो हम यूज़ नहीं करेंगे एज अ प्रोग्रामर, कोशिश करेंगे जितना ज़्यादा अवॉइड करें, क्योंकि कमांड लाइन हम जब भी यूज़ करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे पास कंट्रोल हाथ में रहेगा और वही हम चाहते हैं। अब जब भी आप लोग पहली बार गिट को यूज़ कर रहे हो तो आप लोग को करना क्या पड़ता है, बताना पड़ता है गिट को कि आपका ईमेल क्या है और आपका नाम क्या है। तो उसके लिए हमारे पास गिट कॉन्फिग कमांड होता है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा गिट कॉन्फिग और इसके बाद मैं लिखूंगा माइनस माइनस ग्लोबल और उसके बाद मैं लिखूंगा यूज़र डॉट नेम हैरी। अब इसके बाद क्या करूँगा मैं, यहाँ पर यूज़र डॉट ईमेल भी चेंज करूँगा। अब मैं ये काम क्यों कर रहा हूँ, मैं इसलिए कर रहा हूँ यार क्योंकि मैं चाहता हूँ कि कोई भी इंसान अगर मेरे कमिट्स को देखे, कोई भी इंसान अगर ये जानने की कोशिश करे कि ये चेंजेस किसने किए हैं, तो वो आराम से पता लगा ले। तो मैं यहाँ पर ईमेल में क्या लिख दूँगा, Harry at code with Harry dot com. तो मैंने यहाँ पर अपना ईमेल लिख दिया। आप लोग अपना ईमेल लिखना, मेरा मत लिखना, मुझे पता है आप लोग जो है इतने समझदार हैं, तो इस तरह के जोक्स मैं क्रैक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मैंने क्या किया, यूज़र नेम और यूज़र ईमेल सेट कर दिया। ये सेट हुआ है कि नहीं आप कैसे देखोगे, यहाँ पर यूज़र डॉट ईमेल रन करो तो आप लोग को ये दिखेगा, और यहाँ पर अगर आप लोग यूज़र डॉट नेम लिखोगे तो हैरी देखो यहाँ पर लिख कर आ गया है। तो ये हमने क्या किया, अभी यूज़र नेम और ईमेल को दोनों को सेट कर दिया। तो मैं यहाँ पर चला दूंगा कोड डॉट और उससे मेरा क्या ये विजुअल स्टूडियो कोड खुल जाएगा। तो मैंने यहाँ पर विजुअल स्टूडियो कोड इंस्टॉल कर रखा है, अगर आप लोग को नहीं पता ये एक आईडी है, आप लोग भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने इस फोल्डर में जो है सिंपली विजुअल स्टूडियो कोड को खोला है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं किया है। आप लोग नोटपैड प्लस प्लस यूज़ कर सकते हैं, आप लोग सबलाइम यूज़ कर सकते हैं, एटम यूज़ कर सकते हैं, कोई मैं वहाँ पर आप लोग को जो है एकदम फ्रीडम देता हूँ, कुछ भी आप इस्तेमाल करो, प्रेफरेंस की बात है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग जो है ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे इस बात पर कि क्या चीज़ यूज़ करना है, कब यूज़ करना है। तो सिंपली मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इन विंडोज़ को कुछ इस तरह रख दूंगा। तो ये मेरा फोल्डर है और यहाँ पर उसी के साथ साथ क्या है, मैंने विजुअल स्टूडियो कोड खोल रखा है, ठीक है। अब यहाँ पर करेंगे क्या हम लोग, अब देखो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, सिंपली मैं कुछ नहीं करूँगा, यहाँ पर एक नई फाइल बना दूंगा। अब मैं आप लोग को यहाँ पर गिट अब बता रहा हूँ कि क्या होता है। अभी तक हमने सिर्फ सेटअप किया था, इंस्टॉलेशन किया था। तो दो चीज़ें होती हैं, एक रेपो को पाने के लिए, एक रिपोजिटरी को पाने के लिए या तो आप इनिट कमांड का इस्तेमाल कर सकते हैं या क्लोनिंग कर सकते हैं। अगर आप क्लोनिंग कर रहे हो ना तो क्या होता है कि सर्वर से सारा का सारा कोड आपके यहाँ पर आता है, और अगर आप इनिशियलाइज करा रहे हो एक फोल्डर को तो क्या होगा, आप शुरू से स्टार्ट कर रहे हो। तो मैं आप लोग को क्लोनिंग के बारे में तो बाद में बताऊंगा, सबसे पहले इनिट के बारे में बताता हूँ कि इनिशियलाइज कैसे कराते हैं। तो अगर मैं यहाँ पर गिट इनिट लिख दूँ तो मैं यहाँ पर यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और फिर गिट इनिट लिख दूँ तो ये कह रहा है इनिशियलाइज कर दिया आपकी एम्प्टी गिट रिपोजिटरी। अब L S minus L A R T command क्या होता है, सारे के सारे हिडन फोल्डर्स को भी दिखा देता है। तो आप देखो इसने यहाँ पर एक डॉट गिट फोल्डर बना दिया है। इस फोल्डर के अंदर आप लोग को जाने की ज़रूरत नहीं है। मैं बस आप लोग से ये कहूँगा कि आप लोग को पता होना चाहिए कि डॉट गिट फोल्डर के अंदर यहाँ पर ये सारा का सारा डेटा हम लोग को देता है, और डॉट गिट फोल्डर के अंदर ये सारा अपना जो फाइल्स हैं गिट उसको सेव करता है। तो ये डॉट गिट फोल्डर के बारे में ज़्यादा आप लोग को जानने की ज़रूरत नहीं है, आप इसके अंदर घुस सकते हैं, लेकिन अगर आप एक बिगिनर हैं तो ना ही घुसें, ना ही मैसअप करें इसके साथ। अब यहाँ पर हमारी जो है गिट रिपोजिटरी बन चुकी है। अब यहाँ पर मैं एक दो फाइल्स बना दूंगा। तो चलो यार यहाँ पर या तो मैं विजुअल स्टूडियो कोड से बना सकता हूँ या प्लस करके यहाँ पर मैं लिख दूंगा फर्स्ट फाइल डॉट या फिर index dot H T M L लिखता हूँ। Index dot H T M L मैंने यहाँ पर लिख दिया और यहाँ पर मैं सिंपली क्या करूँगा, लिख दूंगा एच टी एम एल और यहाँ पर मेरा कोड आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर ज़्यादा मैंने कुछ नहीं किया है, सिंपली मेरा जो बेसिक एच टी एम एल का कोड है वो मैंने यहाँ पर लिख दिया है। अब अगर यहाँ पर मैं गिट स्टेटस लिखूंगा, अब ये गिट स्टेटस कमांड होता है वो स्टेटस बताता है मुझे। ये कह रहा है कि आपकी अनट्रैक्ड फाइल्स हैं यहाँ पर और आप जो है इनको ट्रैक करें और आप लोग जो है गिट में इस्तेमाल करें। अब यार ये चीज़ें ना कभी-कभी थोड़ी सी कंफ्यूजिंग हो जाती हैं। अनट्रैक्ड फाइल क्या होता है, स्टेजिंग एरिया क्या होता है, कमिट क्या होता है। तो यार, तो यार इन चीज़ों को सही से समझाने के लिए मैं एक इमेज का इस्तेमाल करूँगा और आप लोग को मैं यहाँ पर दिखाता हूँ। तो यार अगर आप लोग इस इमेज को देख रहे हैं तो आप लोग को यहाँ पर दिख रहा होगा अनट्रैक्ड, इसके बाद है अनमॉडिफाइड, इसके बाद है मॉडिफाइड और इसके बाद है स्टेज्ड। अब मैं आप लोग को बताता हूँ यहाँ पर इन चारों का क्या मतलब है। देखो अनट्रैक्ड का मतलब है कि आप लोग गिट की सहायता से इस फाइल को ट्रैक नहीं कर रहे हैं, यानी कि गिट आपकी फाइल से कोई मतलब ही नहीं रखेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हमारी फाइल्स स्टेज में होती हैं। उसके बाद क्या होता है, एक बार हम लोग ऐड कर देते हैं फाइल को, हम कहते हैं कि भाई हमारी फाइल्स को गिट आप देखो और हमारी जो फाइल है उसके चेंजेस को आप रिकॉर्ड करो। अब आप लोग किन फाइल के चेंजेस को रिकॉर्ड नहीं करना चाहेंगे, जैसे लॉग फाइल्स होती हैं हमारी, बाइनरी फाइल्स होती हैं, या फिर कुछ चीज़ें होती हैं जो ऑटोमेटिकली जनरेट होती हैं। आप लोग को उनसे कोई मतलब नहीं है क्योंकि वो ऑटोमेटिकली जनरेट हो रही हैं, आप लोग को अपने सोर्स कोड से मतलब है जो कि आपने खुद लिखा है। इसलिए अनट्रैक्ड से आप लोग कहते हो, मान लो मेरी index dot H T M L है वो मैंने खुद लिखा है यहाँ पर, तो मैं कहूँगा यार जो, जो मेरी index dot H T M L है इसको मैं ट्रैक करना चाहूँगा और मैं इसलिए क्या करूँगा यहाँ पर, इसको सीधे के सीधे स्टेजिंग एरिया में डाल दूंगा। अब ये स्टेजिंग एरिया क्या होता है? स्टेजिंग एरिया हमारा मैदान होता है, आप कुछ इसको मैदान के तौर पे समझ लो। उसमें हम वो चीज़ें डालते हैं जो कि हमारे कमिट में जाएंगी। अब कमिट क्या होता है? कमिट हमारा एक स्नैपशॉट होता है, यानी कि कमिट का मतलब ये है कि जैसे मान लो मैंने index dot H T M L डाला, about dot H T M L डाला और एक कमिट कर दिया। उसके बाद मैंने क्या किया, contact dot H T M L डाला और उसके बाद मैंने मान लो this dot H T M L डाला और कमेंट कर, कमिट कर दिया। तो मेरे दो अलग अलग कमिट हो गए। तो मैं स्टेजिंग एरिया में वही चीज़ें फेंकूंगा जो मैं कमिट करना चाहता हूँ। ज़रूरी नहीं है कि वही वही फाइल्स मैं मॉडिफाई करूँ। अब जैसे मान लो मैंने इंडेक्स पे काम किया, मैंने वन पे काम किया, टू पे काम किया, three dot H T M L पे काम किया, four dot H T M L पे काम किया। लेकिन जो काम मैंने, ध्यान से सुनना मेरी बात को, जो काम मैंने three dot H T M L और four dot H T M L में किया, वो काम से मैं अभी थोड़ा सा हिचकिचा रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि यार थोड़ा सा मैं और काम करूँ, उसके बाद मैं जो है इसको आगे लेकर जाऊँ। तो मैं जो मेरा one dot H T M L है और two dot H T M L है, सिर्फ उसको स्टेज करूँगा और उसके बाद कमिट कर दूंगा। इससे क्या हुआ कि सिर्फ दो फाइल मैंने अपने कमिट में डाली और काम मैं चार पे कर रहा था। अगर डायरेक्टली मैं कमिट करूंगा तो क्या होगा, तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसलिए यहाँ पर गिट जो है एक आराम से आप लोग को स्टेजिंग एरिया देता है और एक कमिट करने का मौका देता है। एक बार आप स्टेज कर लो चेंजेस को और उसके बाद कमिट कर लो। अब अनट्रैक्ड थी फाइल, मैंने सीधे के सीधे स्टेज करी। अब ये जो फाइल है अब मेरी स्टेजिंग एरिया में आ चुकी है। एक बार मैं फाइल को स्टेजिंग एरिया में ले आया तो मैं क्या करूँगा, कमिट कर दूंगा। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर सीधे कमिट कर दिया। अब ये क्या हुआ, देखो एरोस को फॉलो करो आप लोग। अनट्रैक्ट से मैंने ऐड किया, स्टेजिंग में आई। अब स्टेजिंग से मैंने कमिट कर दिया तो कहाँ पर आ गई, अनमॉडिफाइड में आ गई। यानी कि ये फाइल आपके स्नैपशॉट में जा चुकी है, गिट ने आपकी फाइल को रिकॉर्ड कर लिया है। अब ये एक अनमॉडिफाइड फाइल है।
अब आप इसको या तो एडिट कर सकते हैं या फिर इसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं। अगर आपने इसको एडिट किया तो क्या होगा, ये मॉडिफाई हो जाएगी और आप चाह सक, चाह, चाहें तो आप इसको रिमूव भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। फिर आप, आपके जो आने वाले स्नैपशॉट्स हैं उसमें वो फाइल ट्रैक नहीं की जाएगी। जनरली हम ऐसा नहीं करेंगे, हम लोग एडिट करेंगे फाइल को, index dot H T M L को और इम्प्रूव करेंगे, और इम्प्रूव करेंगे तो वो मॉडिफाइड में चली जाएगी। एक बार ये मॉडिफाई हो गई तो मुझे वापस से इसको स्टेज करना पड़ेगा और उसके बाद मैं अगर चाहूँ तो कमिट कर सकता हूँ। तो ये एरो जो है ये बहुत ही ईजी हो जाता है ये इमेज इन चार चीज़ों को समझने के लिए। अनट्रैक्ड क्या है, अनमॉडिफाइड क्या है, मॉडिफाइड क्या है, स्टेज्ड क्या है। एक बार समराइज़ करना चाहूँगा। अनट्रैक्ड का मतलब है कि गिट को कोई मतलब ही नहीं है आपकी फाइल से। अनमॉडिफाइड का मतलब है कि आप कमिट करके तैयार बैठे हुए हैं और कोई टेंशन नहीं है, गिट आराम से कह रहा है कि भाई आपका कमिट वमिट सब एकदम तैयार है और आप अगर चेंज करते भी हो फाइल को तो वो मॉडिफाई में जाएगी इसके बाद। तो इसके बाद आता है मॉडिफाइड। अगर आपने कोई भी चेंज किया तो गिट कहेगा कि भाई देखो यहाँ पर मॉडिफिकेशन हुआ है फाइल में, स्टेज करो और कमिट कर लो ताकि आपके ये फाइल के जो चेंजेस हैं वो सेव हो जाएं। तो आप गिट स्टेटस रन करोगे तो आप लोग को बताएगा। हम ये सारे के सारे काम अभी करेंगे। उसके बाद स्टेज में आने के बाद आप डायरेक्टली कमिट कर देते हो। तो मैं आशा करता हूँ ये समझ में आया होगा आप लोग को, और अगर नहीं आया है तो प्रैक्टिकल के बाद तो पक्के से आ जाएगा। उसके बाद आप आराम से चीट शीट लेकर गिट के बादशाह तो नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ आप गिट इस्तेमाल करना स्टार्ट स्टार्ट कर दोगे और उसके बाद आपकी प्रैक्टिस पर डिपेंड करता है कि आप कितने बड़े बादशाह बनोगे गिट के। तो अगर एक बिगिनर है जिसको कुछ नहीं आता है अभी गिट के बारे में, तो मैं ये गारंटी दे सकता हूँ कि वो कम से कम अपने जो प्रोजेक्ट्स हैं वो गिटहब पे पुश करना स्टार्ट कर देगा, और ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो यहाँ पर मैं सिंपली क्या करूँगा, अब क्या करूँगा, आप लोग को दिखाऊंगा कि स्टेजिंग एरिया में किस तरह ऐड किया जाता है। तो यहाँ पर मैंने पहले जब गिट स्टेटस चलाया था तो यहाँ पर देखो ये कह रहा है अनट्रैक्ड है आपकी फाइल, आपने यहाँ ट्रैक ही नहीं किया है। तो मैं क्या करूँगा, अब यहाँ पर गिट ऐड कमांड को चलाऊंगा। मैं कहूँगा कि भाई स्टेजिंग एरिया में ले जाओ मेरी फाइल को। तो मैं लिखूंगा git add index dot H T M L. तो इससे क्या होगा, मैंने I N लिख कर टैब दबा दिया, उसने ऑटो कंप्लीट कर लिया। अब मैं अगर इसको एंटर करूंगा तो मेरी स्टेजिंग एरिया में जा चुकी है फाइल। तो अगर मैं यहाँ पर लिखूँ गिट स्टेटस, तो ये देखो यहाँ पर कह रहा है चेंजेस टू बी कमिटेड, यानी कि ग्रीन से आपका शो होता है स्टेजिंग एरिया। ये कह रहा है कि आपने ऐड किए हैं कुछ चेंजेस, अब यहाँ पर आप क्या करो, उसको कमिट कर लो। कभी भी हमको अपने प्रोजेक्ट की ट्रैकिंग को स्टार्ट करने के लिए एक कमिट मानना पड़ता है और उसको हम इनिशियल कमिट कहते हैं। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिख दूंगा गिट कमिट, यानी कि मेरी जो इतना जो मेरा फाइल स्ट्रक्चर है ये मेरा, इसको सेव कर लो। तो मैं लिखूंगा गिट कमिट और एंटर मार दूंगा। और जैसे ही मैं गिट कमिट लिखूंगा तो यहाँ पर एक विम एडिटर खुल रहा है। अब यहाँ पर यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी कंफ्यूजिंग हो जाती हैं। आप टाइप करोगे तो आप खुद से टाइप नहीं कर पाओगे, आपको आई दबाना पड़ेगा और उसके बाद आपको लिखना पड़ेगा इनिशियल कमिट। ये कभी-कभी जो है प्रॉब्लम क्रिएट करता है। अब एस्केप दबाऊंगा मैं कोलन दबाऊंगा, डब्ल्यू दबाऊंगा, क्यू दबाऊंगा, इससे मेरा एग्जिट हो जाएगा। ये जो मैंने इनिशियल कमिट लिखा है ना, ये मेरे कमिट का मैसेज है। ये वो मैसेज है जो कि मैंने दिया हुआ है इस फाइल चेंज को। इस चेंज को मैंने इस मैसेज से एसोसिएट किया है। मैंने कहा है कि ये संदेश ये बताता है कि मैंने क्या चेंज किए अपनी फाइल्स में। तो यहाँ पर मैंने डब्ल्यू की दबा के कर दिया, इसने जो है अभी एकदम मुझे कमिट करके दे दिया। अब यहाँ पर मैं अगर गिट स्टेटस चलाऊँ तो क्या होगा, यहाँ पर कह रहा है on branch master nothing to commit, working tree clean, यानी कि सब कुछ एकदम सेट है भाई, आप आराम से अब अपना काम करो, कुछ चेंज होगा तो मैं बताऊँगा। गिट आपसे कह रहा है कि अभी तक जितना भी चेंज था सब कमिट हो गए, एकदम रेडी पड़ा है, कोई टेंशन नहीं है अपने को। यहाँ पर सिंपली है क्या कि आप लोग अगर चेंजेस करोगे फाइल में अब अपनी, तब मैं बताऊंगा आपको क्या है। इसलिए गिट स्टेटस चलाते रहना, ऐसा बोलता है गिट, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप लोगों ने देखा। अब यहाँ पर मैं कुछ फाइल्स बनाऊंगा। मैं यहाँ पर बनाऊंगा touch about dot H T M L. Touch एक कमांड होता है जो कि ब्लैंक फाइल्स को बना देता है, ठीक है। तो मैं आप लोग को बता रहा हूँ यहाँ पर। और मैं यहाँ पर लिखूंगा touch contact dot H T M L, और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर लिखूंगा टच, मान लो मैंने यहाँ पर लिखा, क्या लिखूँ, मॉन्यूमेंट्स डॉट एच टी एम L, ठीक है। तो कुछ भी आप लिख सकते हो, एक वेबसाइट हम बेसिकली बना रहे हैं, ठीक है, कुछ ऐसा समझ लो। अब मैं यहाँ पर गिट स्टेटस चलाऊंगा तो ये कहेगा भाई तीन फाइलें आपकी ट्रैक ही नहीं हो रही हैं, तो ट्रैक कर लो उनको। तो मैं कहूँगा कि यार मैं ना मैं तो सारी की सारी फाइल्स को ट्रैक करना चाहता हूँ, तो सारी की सारी फाइल्स को एक साथ स्टेजिंग एरिया में ऐड करने के लिए कमांड होता है गिट ऐड माइनस ए। ये कमांड इसलिए दिया गया है क्योंकि अगर आपके पास एक लाख फाइल्स हैं तो एक एक करके ऐड करोगे क्या, इसलिए गिट ऐड माइनस ए करके आप सारी की सारी फाइल्स को स्टेजिंग एरिया में डाल सकते हो। अब अगर मैं यहाँ पर गिट स्टेटस चलाऊंगा तो ये मुझे बताएगा कि आपकी ये जो तीन फाइलें हैं स्टेजिंग एरिया में खड़ी हुई हैं, और स्टेजिंग एरिया में खड़े होने के बाद अब ये कमिट होने के लिए, यानी कि इनका फ़ोटो खींचने के लिए तैयार है, इनका स्नैपशॉट मिलने के लिए तैयार हो गई हैं। तो हमारा स्टेजिंग एरिया होता है खड़े होना पोस्ट पे, और कमिट होता है फ़ोटो खिंच जाना। तो किसकी फ़ोटो खींचनी है ये हम डिसाइड करते हैं स्टेजिंग एरिया में उन लोगों को लाकर। एक बार वो लोग आ गए स्टेजिंग एरिया में, यानी कि वो फाइल्स आ गई स्टेजिंग एरिया में, उसके बाद हम फ़ोटो खींच लेते हैं, यानी कि स्नैपशॉट ले लेते हैं फाइल सिस्टम का। तो मैं चीज़ें आसान बनाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए। तो यहाँ पर सिंपल से स्टेजिंग एरिया का ये मतलब होता है। तीन फाइल्स हैं, तीनों को तीनों को मैंने अभी कुछ ज़्यादा किया नहीं है, तीनों में मैंने बस ऐड किया है उनको, और ये कह रहा है कि भाई आपके स्टेजिंग एरिया में ये तैयार है, जल्दी से एक फ़ोटो खींच के कमिट मैसेज डाल दो। लेकिन ऐसा हमेशा नहीं होता है। मैं यहाँ पर करूँगा क्या, चेंज करूँगा, मैं काम करूँगा यार अपना। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा, मान लो मैंने डॉक टाइप एच लिखा है, या फिर मैंने मान लो एच की सिंपल बॉयलर प्लेट में लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, कंट्रोल एस से मैंने सेव कर दिया इसको, ठीक है। अब क्या होगा, अब मैं यहाँ पर अगर गिट स्टेटस चलाऊंगा तो ये कहेगा कि भाई आपकी contact dot H T M L जो है मॉडिफाइड हो चुकी है। अब यहाँ पर एक चीज़ आप नोट करना, एक चीज़ नोट करना यहाँ पर, यहाँ पर देखो स्टेजिंग एरिया में हमारी है contact dot H T M L और ये मॉडिफाइड भी है, तो ये मॉडिफाइड भी है और स्टेजिंग एरिया में भी है। स्टेजिंग एरिया में इसका वो वाला वर्जन है जो कि कहाँ पर है, जो कि जो कि खाली था, जो कि मैंने पहले बनाया था। ध्यान से आप मेरी बात को सुनना। और अभी मैंने चेंज कर दिया तो मॉडिफाइड में मेरा ये है। तो अगर मैं वापस से गिट ऐड माइनस ए लगा दूँ तो क्या होगा, सिंपल से सारी फाइल्स ऐड हो जाएंगी और ये भी हो जाएगी। या फिर मैं सिर्फ git add contact dot H T M L भी डाल सकता हूँ। तो मैं अगर ये करके वापस से गिट स्टेटस चलाऊंगा तो मैं एरो की का यूज़ करके कमांड हिस्ट्री ले रहा हूँ। तो ये देखो यहाँ पर ही कह रहा है about dot H T M L, contact dot H T M L, monuments dot H T M L. तो यहाँ पर सारी की सारी फाइल्स अभी मेरी जो है स्टेजिंग एरिया में ऐड हो चुकी हैं, ठीक है। अब मैं कमिट करने के लिए तैयार हो चुका हूँ। अब मैंने आप लोगों को पहले जब गिट कमिट चला कर दिखाया था तब क्या हुआ था कि एक विम एडिटर खुला था, हमने आई दबाया था, कुछ टाइप किया था, फिर एस्केप दबाया था, फिर कोलन दबाया था, फिर डब्ल्यू दबाया था, फिर क्यू दबाया था। काफ़ी लंबा हो गया था यार चक्कर। तो मैं आप लोगों को एक शॉर्टकट बताता हूँ यहाँ पर। अगर आप लोग गिट कमिट माइनस एम लिखकर और इस तरह एक मैसेज लिख दें, एडेड मोर एच टी एम एल्स, कुछ इस तरह का मैसेज आप लोग लिख दें। आप लोग देखो यहाँ पर मैंने लिखा है गिट कमिट माइनस एम, फिर उसके बाद मैंने डबल कोट्स में लिखा है added more H T M else. Simply मैं ये करूँगा तो ये यहाँ पर मेरा कमिट आ गया। अब अगर मैं यहाँ पर लिखूंगा गिट स्टेटस, तो ये देखो ये कह रहा है कि एकदम वर्किंग ट्री क्लीन है, सब कुछ कमिट एकदम जो है एकदम रेडी हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो है गिट कमिट का माइनस एम फ्लैग बहुत ज़्यादा काम में आता है। अगर आप लोग विम एडिटर से डील नहीं करना चाहते हैं, भाई मैं तो पर्सनली यही यूज़ करता हूँ गिट कमिट माइनस एम। तो यार यहाँ पर अभी मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा फोल्डर को जो है थोड़ा बड़ा कर लूँगा, आइकन्स को फोल्डर के। उसके बाद जो गिट बैश है कंट्रोल प्लस दबा के आप लोग इसको जूम इन कर सकते हैं। मैं इसलिए बता रहा हूँ आप लोगों को क्योंकि मुझे ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी इस चीज़ की, क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ, आप लोग को इतनी ज़्यादा ज़रूरत शायद ना पड़े इसकी। लेकिन तब भी अगर आप लोग चाहते हैं बड़े मॉनिटर में अच्छे से गिट पे काम करना, एक मॉनिटर में पूरा आपने अगर लगा रखा है गिट, तो आप इस तरह जो है बड़ा कर सकते हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर विजुअल स्टूडियो कोड का अलग से वीडियो मैं डाल दूंगा, अगर नीचे आपने कमेंट कर दिया कि चाहिए वीडियो, तो अगर आप लोगों को चाहिए वीडियो तो ज़रूर मैं बना के दूंगा, एक पूरा सब कुछ बता दूंगा किस तरह शॉर्टकट चेंज करते हैं, किस तरह मैंने इस तरह के शॉर्टकट्स डाले, इसमें कंट्रोल डी दबाकर ऐसे हो जाए, और भी काफ़ी चीज़ें होती हैं। लेकिन अभी यहाँ पर जो है इस वीडियो में हम लोग गिट पे फोकस करेंगे। अभी यहाँ पर अगर आप लोगों को क्लियर करना है टर्मिनल, तो आप लोग इस तरह क्लियर लिख कर टर्मिनल को क्लियर कर सकते हैं। यहाँ पर एक चीज़ के बारे में बात करना चाहूँगा, आप लोग को ये कमांड जो है ना गिट स्टेटस, इसको चलाते रहना है, चलाते रहना है। अब देखो कंट्रोल माइनस से आप छोटा भी कर सकते हो, ज़्यादा बड़ा कर लिया टर्मिनल अगर आपने, वो भी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि आप चाहोगे कि सारा का सारा आउटपुट दिखे आपको गिट स्टेटस का। लेकिन अभी के लिए यार मेरे लिए इतना सही है, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए भी वीडियो बना रहा हूँ, तो एक बड़ा टर्मिनल जो है वही ज़्यादा अच्छा रहेगा अभी के लिए। तो अब एक काम करते हैं, यहाँ पर मैं आप लोग को बताता हूँ कि जो कमिट हमने की है, अभी देखो यहाँ पर क्या हालत है, मैंने अभी भी मॉडिफाई किया है अपनी contact dot H T M L को। यहाँ पर एक कमांड के बारे में बात करेंगे, उसका नाम है गिट चेकआउट। अब मान लो कि मैं चाहता हूँ कि जो ये मॉडिफाई कर दी मैंने गलती से, मान लो किसी ने क्या किया, गलती से कुछ ऐसे कर दिया, और मेरे साथ मजाक कर दिया और बंद कर दिया। फिर उसके बाद एडिटर, मैं कहूँगा यार मेरा contact dot H T M L तो चला गया, मैंने इतना अच्छे से लिखा था। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ उसको रिकवर कैसे करोगे। तो जो चेकआउट कमांड होता है वो जो आपकी सारी फाइल्स हैं या फिर कोई एक फाइल है उसको आपकी जो वर्किंग डायरेक्टरी है उसको लास्ट कमिट से मैच करा देता है। मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाता हूँ मेरे कहने का क्या मतलब है। अगर गिट स्टेटस यहाँ पर दिखाऊँ तो ये कह रहा है मॉडिफाई हो गई contact dot H T M L, लेकिन अगर मैं यहाँ पर git checkout contact dot H T M L कर दूँ तो आप लोग देखो ये कह रहा है यहाँ पर कि अपडेटेड वन पाथ, और ये देखो मेरी contact dot H T M L वापस आ गई है। चेकआउट का मतलब है कि जो मेरा लास्ट कमिट था उससे मैच करा दो यहाँ पर, तो मैंने ये कर दिया। अगर आप लोग को, आप लोग के साथ कोई इस तरह का मजाक कर देता है, एक मिनट मैं आपको इससे पहले जो है गिट स्टेटस दिखा दूँ अभी। तो गिट स्टेटस में क्या होगा, इसने जो पुराना कमिट था उससे पूरा का पूरा मैच करा दिया, ठीक है। तो आपने जब कमिट मारा था, तभी मैं कहता हूँ कमिट आप तब मारें जब आपको लगता है कि हाँ भाई इतना जो है तैयार हो चुका है, मैंने चेंज कर दिया और ये जो चेंज है मेरा ये वैलिड है। तो कभी भी आप कुछ भी मैसअप करते हैं तो आप क्या करेंगे, गिट चेकआउट करके अपनी फाइल्स को रिकवर कर लेंगे। अब मान लो कि ये काम मैंने जो है बहुत सारी फाइल्स के साथ किसी ने ऐसे मजाक कर दिया। अब मान लो कि किसी ने जो है कोई बच्चा वच्चा किसी के घर में आ गया, उसने कुछ इस तरह से ऐसे मजाक कर दिया और फालतू की आपकी फाइलें वाइलें खोल के उसने यहाँ पर कुछ ऐसे ऐसे करके हाथ पैर चला दिया, कीबोर्ड पर डांस वांस कर दिया, ठीक है, और सेव भी कर दिया और एडिटर बंद कर दिया, कंप्यूटर शट डाउन कर दिया। आप तो यार पागल हो जाओगे, यार ये क्या किया, मेरा प्रोजेक्ट था। आप गिट स्टेटस करोगे, देखोगे कि तीनों की तीनों फाइल मॉडिफाई कर दी है उसने। मान लो ये तीन तीन हज़ार होती, तब क्या एक एक करके आप गिट चेकआउट यूज़ करते? ऑब्वियसली नहीं। आप लोग को यहाँ पर क्या करना है, लिखना है गिट चेकआउट माइनस एफ। इससे क्या होगा, गिट चेकआउट माइनस एफ करने से क्या होगा, आपकी सारी की सारी जो फाइल्स थी वो पिछले कमिट से मैच करा देगा वो। यानी कि अगर अब मैं यहाँ पर गिट स्टेटस मारूंगा, ओ सॉरी मैंने गलत स्पेलिंग लिख दी, गिट स्टेटस मारूंगा तो देखो ये कह रहा है कि on branch master nothing to commit working tree clean. आपने जो है सारे के सारे चेंजेस सेव कर दिए हैं। तो यार ये चीज़ जो है काफ़ी सही है और इसीलिए मैं कहता हूँ कि गिट आप लोगों को इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपकी सारी की सारी फाइल सेफ रहें, आप लोग कुछ इस तरह से काम करना चाहते हैं, कोलैबोरेट करना चाहते हैं बहुत सारे लोगों के साथ, और उसी के साथ साथ आप लोग चाहते हैं कि जो आप काम कर रहे हैं वो आपका सेव होता रहे। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा एक और चीज़ के बारे में, और वो है गिट लॉग। गिट लॉग क्या कमांड है? गिट लॉग आपको बताता है कि आपने क्या-क्या कमिट किया। तो जल्दी से बिना टाइम को गवाए यहाँ पर गिट लॉग को चला देते हैं और आप लोग को पता चल जाएगा। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर मेरा यहाँ पर ऑथर और यहाँ पर मेरा ईमेल ये सब दिखा रहा है। ये कह रहा है कि आपने ये ये कमिट किए थे, आपका नाम ये ये है और ये ये कमिट मैसेज है। तो आपको इसने कमिट मैसेज बताया, उसी के साथ साथ इसने आप लोग को बताया कि आपने क्या-क्या कमिट किए थे, और ये जो है एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब इसी के साथ साथ मैं आप लोग को बताऊंगा कि अगर आप लोगों को गिट लॉग के आउटपुट को फ़िल्टर करना है, मान लो एक हज़ार कमिट है, ठीक है, मैं यहाँ पर टर्मिनल को क्लियर कर लूँगा। मान लो एक हज़ार कमिट है और आप लोग चाहते हैं सिर्फ एक हज़ार में से पाँच देखना अपने कमिट्स, लास्ट फाइव कमिट्स, तो आप लोग लिखेंगे गिट लॉग माइनस पी और उसके बाद माइनस जितने कमिट आप देखना चाहते हैं। मैं एक कमिट देखना चाहता हूँ तो माइनस वन लिख दूंगा, और इस बार ये मुझे सारे चेंजेस भी बताएगा जो जो मैंने किए हैं। तो ये मुझे बता रहा है कि आपने ये ये चेंजेस किए हैं। अब इसने क्या किया, कुछ नहीं किया, इसने डिफ का आउटपुट जो है लगा दिया, डिफ, गिट डिफ का आउटपुट। मैं आप लोगों को डिफ के बारे में भी बताऊंगा, आप लोग चिंता मत करना, ये डिफ क्या है अभी हम लोग बात करेंगे। तो अब मैं क्या करूँगा, क्यू दबा दूंगा, क्यू दबा के मैं क्विट हो जाऊंगा। तो मैं अब नीचे आ गया हूँ, ठीक है। तो इसने मुझे बताया कि कौन-कौन सी लाइंस ऐड हुई हैं किस किस फाइल्स में। तो आप लोग इसको पढ़ेंगे अगर तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा आराम से। ह्यूमन रीडेबल फॉर्मेट में लिखा हुआ है कि A contact dot H T M L थी एक फाइल और एक B contact dot H T M L थी, और उसी के साथ साथ ये आपको बता रहा है कि ए में क्या हुआ, किस तरह ये अलग है बी से। तो आप लोग को ये बता रहा है कि क्या-क्या चेंजेस हुए कहाँ कहाँ पर। तो यार एक बहुत ही मैं कहूँगा अच्छा टूल है गिट, और इसीलिए मैं कहता हूँ, इनकरेज करता हूँ कि यार गिट यूज़ करो, यूज़ करो, यूज़ करो। कुछ सालों पहले मुझे भी लगता था यार कि क्या गिट मतलब क्यों यूज़ करना है, जब मैं आराम से फोल्डर बना बना के अपनी फाइल्स को रख सकता हूँ, अपने प्रोजेक्ट की रेप्लिकाज रख सकता हूँ। लेकिन नहीं यार, हम लोग को कभी-कभी जो है प्रोफेशनलिज्म पर आना पड़ेगा, हम लोग को कभी-कभी, अ, ऐसी चीज़ों को एक्सेप्ट करना पड़ेगा जो कि आप लोगों के टाइम को बचाती हैं, उसी के साथ साथ ये आप लोगों को क्या करती हैं, कोलैबोरेट करने में मदद करती हैं। तो चलो यार आगे बढ़ते हैं, कॉन्सेप्ट्स को आगे लेकर जाते हैं। बात करते हैं गिट डिफ की। तो मैंने अभी आप लोग को बताया गिट डिफ के बारे में, मैं यहाँ पर क्लियर कर दूंगा। अब गिट डिफ के बारे में जो मैंने आप लोग को बताया, अ, वो ये था कि आप लोग बता सकते हैं कि क्या डिफरेंस है। अब मान लो कि मैं यहाँ पर गिट स्टेटस करता हूँ, क्योंकि गिट स्टेटस चलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब मान लो मैं क्या करता हूँ, बॉडी की जगह यहाँ पर मैं बॉडी हैरी कर देता हूँ, ठीक है, कर देता हूँ। ये कोई कमांड नहीं है, एच टी एम एल का कोई टैग वैग नहीं है, ऐसे ही कर दिया मैंने, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं अगर गिट स्टेटस मारूंगा तो ये कह रहा है कि भाई आपने index dot H T M L को क्या कर दिया है, मॉडिफाई कर दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, गिट डिफ को चलाएंगे। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिख दूंगा गिट डिफ। तो मैं अगर यहाँ पर गिट डिफ को चलाऊंगा तो ये क्या करेगा, ये मेरी वर्किंग ट्री को स्टेजिंग एरिया से कंपेयर करेगा। तो यहाँ पर जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, गिट डिफ ने मुझे बता दिया कि आपने बॉडी को हटाया और उसकी जगह आपने बॉडी हैरी को लगा दिया है। पर मान लो मैं यहाँ पर गिट ऐड माइनस ए कर देता हूँ और उसके बाद वापस से गिट डिफ चलाता हूँ तो ये मुझे कुछ नहीं दिखा रहा है। क्यों? क्योंकि ये कंपेयर करता है मेरी वर्किंग डायरेक्टरी को स्टेजिंग एरिया से। अगर मेरी वर्किंग डायरेक्टरी और स्टेजिंग एरिया सेम है तो ये मुझे कुछ नहीं दिखाएगा। अब मैं यहाँ पर मान लो, अ, बॉडी हैरी टू कर देता हूँ, ठीक है, और इसको सेव कर देता हूँ। अब अगर मैंने यहाँ पर गिट डिफ चला दिया तो ये मुझे दिखा रहा है कि आपने बॉडी हैरी को बॉडी हैरी टू कर दिया। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं गिट ऐड माइनस ए अगर मैंने कर दिया और उसके बाद वापस से मैं गिट डिफ चलाऊंगा तो ये मुझे कुछ नहीं दिखाएगा क्योंकि मेरी वर्किंग डायरेक्टरी और स्टेजिंग एरिया सेम है। तो गिट स्टेटस चलाता हूँ, यहाँ पर आप लोग देखो ये कह रहा है मॉडिफाई कर दिया आपने index dot H T M L. अब यहाँ पर करेंगे क्या, हम लोग देखेंगे कि अगर आप लोग स्टेजिंग एरिया को लास्ट कमिट से कंपेयर करना चाहते हैं तब आप क्या करेंगे। तो उसके लिए आप लोगों को करना क्या, आप लोगों को लिखना है git diff minus minus staged. तो माइनस माइनस स्टेज लिखने के बाद क्या होगा, तो यार मैंने यहाँ पर जो है गलत लिख दिया, यहाँ पर एक स्पेस लगा दी गलती से। अभी यहाँ पर क्या करेगा, मेरे स्टेजिंग एरिया को लास्ट कमिट से कंपेयर करेगा। तो मेरे लास्ट कमिट में बॉडी था, स्टेजिंग एरिया में ये आ गया है। अब मैं वो कमांड का इस्तेमाल करूंगा जो कि मैंने आप लोग को बताया था, वो है गिट चेकआउट माइनस एफ। और वो करने से पहले हम लोग क्या करेंगे, वो करने से पहले सबसे पहले गिट स्टेटस देख लेंगे।
गिट स्टेटस, गट स्टेटस नहीं यार, गिट स्टेटस, गिट स्टेटस हम देखेंगे क्या स्टेटस है हमारे गिट का। मॉडिफाई हुई है इंडेक्स डॉट एच टी एम एल, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरे लास्ट कमिट से मैच हो जाए मेरा वर्किंग डायरेक्टरी, तो मैं क्या करूँगा, गिट चेकआउट माइनस एफ कर दूंगा। अब अगर मैंने यहाँ पर गिट स्टेटस कर दिया तो on branch master nothing to commit, और यहाँ पर आऊँगा तो ऑटोमेटिकली देखो उसने वो बॉडी हैरी वाला जो मैंने फालतू गिरी करी थी वो हट गई है अभी, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप लोग को मैं आशा करता हूँ समझ में आया होगा गिट डिफ। तो गिट डिफ कब यूज़ करना है आप लोग को, गिट डिफ क्या है, एक डिफ टूल है। डिफ टूल का मतलब क्या होता है कि आप लोगों को बताता है कि क्या क्या डिफरेंस थे, आपकी एक फाइल गिवन फाइल को एक दूसरी फाइल से कंपेयर करता है। अब अगर आप लोग चलाते हैं सिर्फ गिट डिफ तो वो क्या करता है, वर्किंग ट्री को कंपेयर करता है स्टेजिंग एरिया से। लेकिन अगर आप लोग चलाते हैं git diff minus minus stage, तब वो क्या करता है, आपके स्टेजिंग एरिया को लास्ट कमिट से कंपेयर करता है। तो आप ये लिख लो कहीं पर अगर आप लोग को लिखना है तो सही रहेगा, नहीं तो अगर आप लोग काम करते हो तो याद हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो ये मैं इसको कंट्रोल ऐसे सेव करूँगा, अब मैं यहाँ पर एक कमिट करूँगा। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर एक चीज़ बताना चाहता हूँ। मान लो कि आप लोग, मान लो एक सेट ऑफ फाइल्स है, जैसे कि मेरा ये प्रोजेक्ट है, मेरी बात को आप बहुत ध्यान से सुनना अगर आप लोग समझना चाहते हो सही से। मैंने यहाँ पर चार फाइल्स बनाई, ठीक है। मैंने यहाँ पर मॉन्यूमेंट्स बनाई, इंडेक्स बनाई, अबाउट बनाई, कॉन्टैक्ट बनाई। अब मान लो कि ये चार फाइलों के साथ ही मैं काम कर रहा हूँ, इसके अलावा मुझे किसी और फाइल के साथ काम ही नहीं करना है, तब मैं क्या करूँगा, तब मैं बार बार ऐड करूँगा क्या अपने, मैं पहले स्टेजिंग एरिया में ऐड कर रहा हूँ, उसके बाद मैं कमिट कर रहा हूँ, स्टेजिंग एरिया में ऐड कर रहा हूँ, फिर कमिट कर रहा हूँ। क्या कोई ऐसा तरीका नहीं है डायरेक्टली कमिट हो जाए सारी फाइल्स? बिल्कुल है, लेकिन तब भी हमें अवॉइड करना चाहिए क्योंकि गिट का जो स्टेजिंग एरिया वाला फीचर है वो एक अच्छा फीचर है और आप लोग क्या है अलग अलग फाइल्स को स्टेज करके अलग अलग कमिट मैसेजेस डाल सकते हैं। लेकिन बाय एनी चांस अगर आप लोग सिर्फ कोलैबोरेट कर रहे हैं या फिर आप एक बिगिनर हैं, तब मैं आप लोग को ये सजेस्ट करूँगा, लेकिन इसकी आदत मत डालना। Git commit minus A minus M, उससे पहले मैं क्या करता हूँ, मैं आपको गिट स्टेटस दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको ज़रा कैंसिल कर दूंगा और इसको कैंसिल करने के बाद मैं यहाँ पर गिट स्टेटस करूँगा और ये मॉडिफाई हुआ है देखो, तो मैंने अभी ऐड भी नहीं किया अपने स्टेजिंग एरिया में, ये मैं आप लोग को दिखाना चाहता हूँ। अब मैं यहाँ पर लिख दूँ git commit minus A minus M skipped staging area and मैंने, मैं कह रहा हूँ कि मैंने स्किप कर दिया स्टेजिंग एरिया और उसी के साथ साथ मैंने क्या किया, फिक्स्ड मैं ऐसे करके लगा देता हूँ, ठीक है। अब ये क्या हुआ, मेरा चला गया, ठीक है। यहाँ पर मेरा कमिट मैसेज जा चुका है। अब मैं अगर यहाँ पर गिट लॉग चलाऊंगा तो ये देखो मेरा डायरेक्टली यहाँ पर कमिट लग चुका है और कमिट लगने के बाद आप लोग जैसे कि देख सकते हैं ये कमिट मैंने यहाँ पर लगा दिया है और उसी के साथ साथ यहाँ पर क्या है, skip staging area and fixed ये लिख कर आ रहा है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सिंपली मैं क्लियर कर दूंगा सबसे पहले अपने टर्मिनल को। उसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर गिट स्टेटस लिखूंगा और ये कह रहा है on branch master nothing to commit, क्योंकि सारी की सारी चीज़ें मैंने कमिट कर दी हैं। तो यार ये काफ़ी एक अच्छा फीचर है। अब अगर मैं यहाँ पर अपनी सारी की सारी फाइल्स को लिस्ट करना चाहूँ तो मैं एल एस से कर सकता हूँ।
ये मैं आप लोग को बता रहा हूँ यूनिक्स का फीचर है ये। और आप लोग जो है गिट बैश में विंडोज़ में ये जो लिनक्स वाला मज़ा है एलएस वाला कमांड है आपका और इस तरह के कमांड्स हैं, वो आप आराम से यूनिक्स का मज़ा उठा सकते हो विंडोज़ में गिट बैश यूज़ करते हो। तो इसीलिए मैं गिट बैश को सिर्फ एक गिट टूल की तरह इस्तेमाल नहीं करता हूँ, मैं इसको एक टर्मिनल की तरह भी इस्तेमाल करता हूँ। और मैं आप लोग को भी सजेस्ट करूँगा कि आप लोग भी इसको एक टर्मिनल की तरह भी इस्तेमाल करें, इस तरह से इस्तेमाल करने के साथ साथ। चलो ये तो एक बात हो गई। अब यहाँ पर बात करते हैं कि अगर कोई फाइल रिमूव करनी है तब क्या करेंगे। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा गिट आर एम कमांड के बारे में। मान लो मैंने यहाँ पर एक फ़ाइल बनाई, मैं लिख रहा हूँ इसको touch waste dot H T M L. मान लो एक वेस्ट फाइल बना दी मैंने गलती से, मतलब किसी ने बना दी, ठीक है। अब मैं इसको रिमूव करना चाहता हूँ। अब मान लो मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले एक कमिट मैसेज डाल दूंगा और मैं यहाँ पर लिख दूंगा एडिड वेस्ट। तो ये जो स्किपिंग the staging area है वो मैं यूज़ करता हूँ जब मुझे, अब यहाँ पर अनट्रैक्ट थी, सॉरी, मुझे इसको सबसे पहले ऐड करके ट्रैक करना था। यहाँ पर ये फेल हो गया, देखो nothing added to commit but untracked files present, क्योंकि मैं इसको ट्रैक ही नहीं कर रहा था। तो एक बार मुझे जो है गिट ऐड माइनस से करना ही पड़ेगा। अब मैं ये शॉर्टकट यूज़ कर सकता हूँ एडिंग वेस्ट। मैंने इसको ऐड कर दिया और कमिट भी कर दिया, ठीक है, एडिंग वेस्ट। अब मान लो मैंने रियलाइज़ किया कि यार ये मैंने गलती से फाइल को ऐड तो कर दिया कमिट में, यार मुझे नहीं करना चाहिए था और मुझे जो है इसको हटाना है फाइल को, ये फाइल बेकार है, क्या करेंगे। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर सिंपली लिखूंगा गिट आर एम। मैं दो कमांड्स के बारे में आप लोग को बताऊंगा। एक तो है गिट आर एम, ये क्या करता है, रिमूव करता है वर्किंग डायरेक्टरी से और गिट के स्टेजिंग एरिया से। तो अगर मैंने यहाँ पर चला दिया git R M waste dot H T M L, तो मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर अगर एल एस करूँ तो ये देखो कह रहा है ये about dot H T M L, ये वेस्ट है अभी मेरी यहाँ पर, ठीक है। तो मैं दो कमांड के बारे में आपको बताऊंगा। एक तो मैंने बताया आपको गिट आर एम कमांड के बारे में। गिट आर एम क्या करेगा, डिलीट ही कर देगा इस फाइल को, उसी के साथ साथ गिट के स्टेजिंग एरिया से भी हटा देगा। जब फाइल डिलीट हो जाएगी तो स्टेजिंग एरिया से भी हट जाएगी। लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि सिर्फ स्टेजिंग एरिया से हटे तो मैं git R M minus minus cached का इस्तेमाल करूँगा। इससे क्या होगा, git R M minus minus cached से क्या होगा कि सिर्फ स्टेजिंग एरिया से रिमूव होगी फाइल, मेरी हार्ड डिस्क पर अभी भी रहेगी। तो मैं आप लोग को एक करके दिखाता हूँ। इससे पहले क्या करूँगा, इससे पहले सिंपली आप लोग को मैं गिट स्टेटस लिख के दिखाऊंगा। अब मैं करूँगा यहाँ पर git R M minus minus cached. Oh sorry, मैंने फाइल का नाम नहीं लिखा, तो मुझे लिखना चाहिए था waste dot P Y, sorry dot H T M L. तो इससे पहले मैंने गिट स्टेटस चलाया तो देखो कह रहा है on branch master nothing to commit. अब मैंने ये करके अगर मैंने यहाँ पर गिट स्टेटस चलाया तो ये कह रहा है कि आपकी अनट्रैक्ट फाइल्स प्रेजेंट हैं। तो अगर मान लो गलती से आपने कोई फाइल ऐड कर दी है और उसको आप अनट्रैक्ट फाइल में डालना चाहते हो तो आप लोग क्या करोगे, ये चला दोगे git R M minus minus cached. लेकिन अगर आपने गिट आर एम चलाया तब फाइल उड़ जाएगी, इस बात का याद रखना। तो मैं गिट आर एम चला देता हूँ। मैं सबसे पहले क्या करूँगा, गिट आर एम चलाने से पहले इसको गिट ऐड माइनस ए कर लूँगा। अब मैं गिट स्टेटस करूँगा तो ये देखो ऐड हो चुकी है। तो on branch master nothing to commit. तो एक्चुअली क्या हुआ है कि ये फाइल अगर मैं एल एस करूँ यहाँ पर waste dot H T M L, तो अभी क्या है कि ये सारी की सारी फाइल्स वर्किंग ट्री में ऐड हो चुकी हैं।
अब मैं क्या करूँगा, मैं इसको उड़ा ही दूंगा कि यार तो वेस्ट फाइल है, तो मैं क्या करूँगा गिट आर एम लिख दूंगा waste dot H T M L. अब मैं अगर यहाँ पर गिट स्टेटस करूँगा तो ये देखो कह रहा है कि आपकी डिलीट हो गई है फाइल ये waste dot H T M L. और एल एस करूँगा तो देखो जा चुकी है मेरी waste dot H T M L. तो git R M minus minus cached और गिट आर एम, मैं आशा करता हूँ समझ में आया होगा आप लोगों को, ठीक है। अब क्या करेंगे हम लोग, अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक कमिट मारूंगा और मैं यहाँ पर गिट स्टेटस अगर मैं करूँगा यहाँ पर स्टेटस, और उसके बाद देखो यहाँ पर मेरी स्टेजिंग एरिया में सब कुछ है, तो मैं अपना जो शॉर्ट हैंड है वो इस्तेमाल करूँगा और ये मैं रिमूविंग वेस्ट कर दूंगा, एडिंग वेस्ट को क्या करूँगा, रिमूविंग वेस्ट कर दूंगा, रिमूविंग वेस्ट। चलो बढ़िया, तो ये कमिट हो गया। अब गिट स्टेटस करूँगा तो यहाँ पर देखो ये आ रहा है। और अगर मैं अपना वही कमांड इस्तेमाल करूँगा git log minus P minus two, तो मुझे क्या होगा, दो कमिट दिख जाएंगे। पिछले दो कमिट मुझे दिख गए। देखो एक तो ये मैंने रिमूविंग वेस्ट किया था और एक एडिंग वेस्ट किया था। अगर मैं इसको माइनस वन करता तब मुझे एक कमिट दिखता। तो मैं आशा करता हूँ समझ में आ रहा होगा आप लोगों को कि एक देखना है तो क्या करोगे, दो देखना है तो क्या करोगे, दस देखना है तो क्या करोगे। क्योंकि टाइम के साथ साथ क्या होता है, या फिर कोई भी प्रोजेक्ट आप उठाओगे गिटहब से तो क्या होगा, उसमें बहुत सारे कमिट्स होंगे और आप लोग अगर ये चला दोगे कमांड गिट लॉग तो बहुत सारे वो कमिट आप लोग को दिखाएगा। मैं चाहता हूँ कि आप लोग को जो कमिट आप देखना चाहते हो वो देख पाओ। तो मैं आशा करता हूँ कि ये समझ में आया होगा आप लोगों को। अब यहाँ पर एक शॉर्ट स्टेटस के बारे में बात करेंगे। शॉर्ट स्टेटस क्या है, अगर मैं गिट स्टेटस लिखता हूँ तो ये क्या करता है, एक बहुत अच्छा कमांड है। मैंने यहाँ पर देखो गलती कर दी, स्टेटस, ये एक बहुत अच्छा कमांड है। और होता क्या है इससे, ये आप लोग को स्टेटस बताता है कि आप कौन सी ब्रांच में हो। ब्रांच के बारे में भी बताऊंगा थोड़ी देर में, और आपकी कौन कौन सी फाइल स्टेजिंग एरिया में है, कौन कौन सी फाइल्स ट्रैक हो रही हैं, कौन कौन सी फाइल्स ट्रैक नहीं हो रही हैं, और क्या क्या जो है चल रहा है आपकी गिट रिपोजिटरी के साथ, ये सब चीज़ें आप लोग को बताता है ये। लेकिन अगर आप लोग के पास बहुत सारी फाइल्स हो जाती हैं तब आप क्या करोगे, आप लोग चाहोगे कि कुछ अगर छोटा मुझे एक शॉर्ट हैंड, मतलब मैं आप लोग को बताता हूँ मेरे कहने का क्या मतलब है, कुछ एक छोटा तरीका, एक छोटा समराइज स्टेटस कोई बता दे अगर तो कितना अच्छा रहेगा। तो अगर आप लोग लिखते हो गिट स्टेटस माइनस एस, तो यहाँ पर देखो इसने अभी तो कुछ नहीं दिखाया, लेकिन मैं क्या करूँगा, थोड़ी यहाँ पे फाइलें वाइलें चेंज करूँगा, तो यहाँ पर कंट्रोल एस कर दूंगा, बाद में मैं चेकआउट दबा दूंगा तो उसकी कोई टेंशन नहीं है। तो मुझे अभी काफ़ी अच्छे अच्छे कमांड्स पता है तो मुझे कोई टेंशन नहीं है, मैं गिट चेकआउट माइनस एफ करके अपने पिछले कमिट से मैच करा लूँगा सब कुछ को। तो अब मैं अगर यहाँ पर गिट स्टेटस माइनस एस करूँगा तो ये कह रहा है मॉडिफाई हो चुकी है contact dot H T M L, index में है, index dot H T M L भी मॉडिफाई हो चुकी है। एम का मतलब है मॉडिफाई, लेकिन कहानी सिर्फ यहीं पर ख़त्म नहीं होती है। मान लो मैं ऐड कर देता हूँ स्टेजिंग एरिया में क्या, contact dot H T M L, और अब चलाता हूँ ये शॉर्ट एंड, तो ये देखो ये जो एम था वो इधर मूव हो चुका है। तो आप लोग देख रहे होगे ये एम कहाँ मूव हो चुका है। तो इसका क्या मतलब है, देखो ये जो पहला वाला एम है ना, ये स्टेजिंग एरिया, यहाँ पे दो देखो मैंने बॉक्स हाईलाइट किए हैं अभी। पहला वाला बॉक्स है, ध्यान से सुनना इस बात को, ये बातें जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो पहला वाला डब्बा है वो स्टेजिंग एरिया को डिनोट कर रहा है, और जो दूसरा वाला डब्बा है वो किसको, वर्किंग ट्री को डोनेट कर, इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। तो जो पहला वाला है वो कह रहा है कि स्टेजिंग एरिया में आपकी फाइल जो है मॉडिफाई हो चुकी है, और ये दूसरा वाला क्या बता रहा है कि वर्किंग ट्री में आपकी फाइल मॉडिफाई हो चुकी है। अब अगर मान लो मैं इसको वापस से जो है चेंज कर देता हूँ। मान लो मैंने कॉन्टैक्ट को वापस से कुछ कुछ चेंज कर दिया, कंट्रोल एस से सेव किया और अब मैं गिट स्टेटस माइनस एस चलाऊंगा तो ये देखो दो एम दिखा रहा है मुझे, कह रहा है स्टेजिंग एरिया में भी मॉडिफाइड है फाइल और आपकी वर्किंग डायरेक्टरी में भी मॉडिफाइड है। तो आप लोग को ये दो चीज़ें बता रहा है। अब यहाँ पर क्या है, अगर मैं वापस से कर दूँ इसको git add contact dot H T M L और वापस से अपना ये चलाऊँ तो ये यहाँ पर देखो वापस से इसने मुझे बता दिया मॉडिफाइड है और यहाँ पर जो आपका वर्किंग ट्री में है वो ब्लैंक दिखा रहा है मुझे। तो ये मैं आशा करता हूँ समझ में आया होगा आपको शॉर्ट स्टेटस। तो ये क्या करता है, एक शॉर्ट आपको बताता है, एक पता चल जाता है कि ओवरव्यू की क्या चल रहा है, ठीक है। तो ये हो गई हमारा शॉर्ट स्टेटस। ये आप यूज़ भी कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, इसके बारे में आप लोग को ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। तो चलो ये सारी बातें तो हो गई। अब यहाँ पर क्या करूँगा, मैं क्लियर कर दूंगा टर्मिनल अपना और आप लोग को बताऊंगा गिट इग्नोर के बारे में कि कोई भी फाइल है अगर आप लोग को इग्नोर करनी है तो आप क्या करोगे और ये गिट इग्नोर होता क्या है। देखो अगर आप लोग विंडोज़ में हो तो आप लोग डॉट गिट इग्नोर वाली फाइल यहाँ से तो नहीं बना सकते, ये मैं आप लोग को बता रहा हूँ। यहाँ फोल्डर में कोशिश करोगे बनाने की तो उसको लगेगा कि कोई एम्प्टी फाइल नेम है और उसकी एक्सटेंशन है डॉट गिट इग्नोर, प्रॉब्लम हो जाएगी। इसलिए टर्मिनल से आप लोग यहाँ पर लिखो touch dot git ignore, touch dot git ignore लिखोगे अगर तो क्या होगा, आपकी एक फाइल बन जाएगी गिट इग्नोर नाम से। अभी देखो यहाँ पर कोई गिट इग्नोर नहीं है, एंटर मारूंगा तो यहाँ पर देखो गिट इग्नोर आ गई है मेरी एक डॉट गिट इग्नोर। अब इस फाइल को मैं यहाँ पर खोल लेता हूँ। अब ये गिट इग्नोर होता क्या है, देखो मान लो आप एक प्रोजेक्ट के साथ काम कर रहे हो, ठीक है, उसमें होगा कि आप बहुत सारी फाइल्स ऐसी होंगी जो कि आप ट्रैक नहीं करना चाहोगे। जैसे मान लो कि कोई ऑटोमेटिकली जनरेटेड लॉग फाइल है, आप लोग चाहोगे कि उसको आप क्यों डालोगे यार, क्यों पुश करोगे इतनी बड़ी लॉग फाइल को, उसका कोई मतलब नहीं है। आप लोग कोलैबोरेटर्स के साथ उसको क्यों रखना चाहोगे। अब मान लो कुछ इमेजेस वगैरह हैं, ठीक है, कुछ ऐसे इमेजेस हैं जो कि बहुत ज़्यादा मतलब ऑटोमेटिकली जनरेट हो रहे हैं और आप लोग चाहते हो कि यार वो प्रोजेक्ट से रिलेटेड नहीं है, कोई भी इंसान जो कि कोड को लेगा अपने कंप्यूटर में वो ऑटोमेटिकली उसके कंप्यूटर में भी जनरेट हो जाएंगी। तो हम लोग क्यों डेटा को वेस्ट करें, अपने गिटहब में भेजें उसको इमेजेस को या फिर उस लॉग फाइल को, या कोई भी ऐसी चीज़ जिसका कोई मतलब ही नहीं है। जैसे पाई कैश होता है, अगर आप पाइथन के साथ काम कर रहे हैं तो आप लोग क्यों चाहोगे कि आप उसको भेजो वहाँ पर, क्योंकि यार अगर आप लोग भेजोगे बड़ी बड़ी फाइल्स तो ऑब्वियस सी बात है कि आपकी जो ये पुश पुल की प्रोसेस है वो स्लो हो जाएगी। अब ये पुश पुल बताऊंगा थोड़ी देर में क्या होता है, बस इतना समझ लो कि पुश का मतलब सर्वर पे भेजना डेटा और सर्वर से लाना पुल, ठीक है। तो ये प्रोसेस स्लो हो जाएगी। तो हम लोग चाहेंगे कि जो फाइल्स काम की हैं, जो मतलब की फाइल्स हैं, उनको ट्रैक करें सिर्फ और बाकी सारी फाइल्स को इग्नोर कर दें, ठीक है। तो अब सुनना मेरी बात को आप लोग। अब देखो यहाँ पर मैंने टच डॉट गिट इग्नोर जैसे ही किया तो अगर यहाँ पर गिट स्टेटस में कर देता हूँ तो यहाँ पर देखो ये ऐसे आ गया। लेकिन उससे पहले अभी यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँगा git checkout index dot H T M L और गिट चेकआउट क्या monuments dot H T M L, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि इस, इसके साथ मैंने थोड़ा मजाक कर दिया था, तो मैं चाहता हूँ कि ये सारी की सारी जो फाइल्स हैं ये index dot H T M L और monuments dot H T M L अपने पुराने भेस में आ जाएँ, अपने पुराने आकार में आ जाएँ, ठीक है। गिट इग्नोर में अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एक और लॉग फाइल बनाऊंगा। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा टच और my logs dot T X T या फिर डॉट लॉग कर देता हूँ, माई लॉग्स डॉट लॉग। अब यहाँ पर जो है माई लॉग्स नाम की फाइल आ गई है। मान लो यहाँ पर कुछ इस तरह से लॉग्स आते हैं, प्रोसेसिंग और उसके बाद मान लो डाउनलोडिंग और उसी के साथ साथ अपलोडिंग, कुछ ऐसे लॉग्स आते हैं और ये बहुत बड़ी हो जाती है, कम से कम इसमें एक दो मिलियन लाइंस आ जाती हैं और इसकी फ़ाइल का जो साइज़ है वो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है। तो ऑब्वियस सी बात है यार कि आप लोग नहीं चाहोगे कि इसको आप लोग पुश करो, आप लोग भेजो सर्वर पे, तो आप इसको इग्नोर करोगे। तो आप करो क्या, डॉट गिट इग्नोर को खोलो और इसमें लिख दो माई लॉग्स डॉट लॉग। और अगर आप लोग चाहते हो कि माई लॉग्स कहीं भी प्रेजेंट हो तो ये इग्नोर कर दे, तो किसी फोल्डर के अंदर भी अगर माई लॉग्स प्रेजेंट है ना तो उसको भी वो इग्नोर कर देगा। मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाता हूँ एक डायरेक्टरी बना के। मैं अगर यहाँ पर लिख दूँ लॉग्स नाम की डायरेक्टरी बनाऊँगा और उसी के साथ साथ लॉग्स के अंदर क्या करूँगा, मैं लॉग्स के अंदर जाके एक फ़ाइल बना दूंगा और मैं यहाँ पर लिख दूंगा माई लॉग्स डॉट लॉग, ठीक है। और मैं बस इतना करूँगा। और अभी अगर यहाँ पर मैं गिट स्टेटस करूँ तो यहाँ पर देखो ये कह रहा है आपने गिट इग्नोर लॉग्स और माई लॉग्स डॉट लॉग को जो है ऐड नहीं किया है। तो यार मैं अब क्या करूँगा, अपनी गिट इग्नोर फाइल को सेव करूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिख दूंगा गिट ऐड माइनस ए। इसके बाद अगर मैं गिट स्टेटस मारूंगा तो आप लोग देखो यहाँ पर ये कह रहा है न्यू फाइल ये और मॉडिफाई हो चुकी है contact dot H T M L. तो contact dot H T M L को मैंने अभी भी मॉडिफाई किया था और उसी के साथ साथ यहाँ पर देखो कुछ गड़बड़ कर रखी है मैंने अपने contact dot H T M L में, शायद ये रेड कलर से दिखा रहा है, मैंने ये हटाया तो मैं इसको वापस से लगा देता हूँ और इस बॉडी को हटा देता हूँ। और वापस से मैं क्या करूँगा, लिख दूंगा यहाँ पर गिट ऐड माइनस ए। और अब अगर गिट स्टेटस लिखूंगा तो देखो ये जो फाइल्स मैंने गिट इग्नोर में डाली थी उनका जो है नामो निशानी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि गिट इग्नोर के अंदर जो मेरी फाइल्स थी वो इग्नोर कर दी हैं इसने, उसको ना ऐड कर रहा है ये, ना कमिट में लेना, मुझे दिखाई नहीं रहा है, वो भूल चुका है उन फाइल्स को, ठीक है। तो ये फाइल्स जो है मैं मेरी इग्नोर हो चुकी हैं, गिट ने उसको इग्नोर कर दिया है, ठीक है। अब मान लो मैं कोई कमिट करता हूँ, मैं लिखता हूँ git commit minus A minus M और मैं यहाँ पर लिखता हूँ ignore some files and added git ignore. मैं मान लो कुछ इस तरह से लिखता हूँ और मैंने जो है कमिट कर दिया है अभी। अब गिट स्टेटस करूंगा अगर, तो ये कह रहा है कि nothing to commit, working tree clean. अब मान लो कि मैं चाहता हूँ कि कोई भी फाइल जिसके एक्सटेंशन डॉट लॉग हो वो इग्नोर हो जाए, तो मैं क्या करूँगा, लिख दूंगा यहाँ पर स्टार डॉट लॉग, ठीक है। लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि ये कहीं पर भी माई लॉग्स को ना करे, सिर्फ मेरी जो ट्री है, जो मेरा सॉरी रूट है वहाँ से, यानी कि जहाँ पर गिट इग्नोर है वहाँ से देखे और माई लॉग्स डॉट लॉग को ये क्या करे, इग्नोर करे सिर्फ, और किसी और को इग्नोर ना करे, बाकी सबको ये जो है अब अपने उसमें ले कंसिडरेशन में, ठीक है। तो मैं गिट स्टेटस करूँगा अगर स्टेटस, तो ये देखो ये कह रहा है कि अनट्रैक्ड फाइल आ गई है आपकी लॉग्स के अंदर, और उसी के साथ साथ ये कह रहा है कि untracked files to include what will be committed. तो मान लो मैंने गिट ऐड माइनस ए कर दिया और अब मैं गिट स्टेटस करूंगा अगर, तो ये देखो इसने मेरी माई लॉग्स वाली को ऐड कर दिया। क्यों किया इसने मेरी इस माई लॉग्स को ऐड? क्योंकि मैंने यहाँ पर कहा है कि सिर्फ मैंने ये स्लैश लगा दिया। स्लैश का मतलब होता है कि जहाँ पर गिट इग्नोर है सिर्फ वहीं पर इस फाइल को इग्नोर करना, कहीं फोल्डर के अंदर घुसकर किसी भी फाइल को इग्नोर मत करना, ठीक है। अब मैं यहाँ पर एक और स्टेटमेंट डालूंगा, इसके बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा star dot log, star dot log, ठीक है। अब लेकिन यहाँ पर एक पंगा है, पंगा क्या है कि यहाँ पर मेरी जो माई लॉग्स डॉट लॉग है वो ट्रैक होना स्टार्ट हो गई है। तो मैं इसको ज़रा हटाता हूँ, git R M minus minus cached करूँगा और यहाँ पर क्या करूँगा, log slash my logs dot log को करूँगा, तो ये क्या होगा, इसने अब इसको ट्रैक करना बंद कर दिया है, ठीक है। अब इसने इसको ट्रैक करना बंद कर दिया। अब मैंने यहाँ पर बता दिया है कि सारी की सारी लॉग फाइल्स को इग्नोर करो, तो कहीं पर भी लॉग फाइल्स होंगी सबको इग्नोर करेगा ये। अब मैं अगर गिट ऐड माइनस ए करूँ, अब यहाँ पर गिट स्टेटस करूँगा मैं, तो यहाँ पर ये क्या कह रहा है, कह रहा है मॉडिफाइड गिट इग्नोर। और गिट ऐड माइनस ए करूँ अगर, तो यहाँ पर क्या कह रहा है, आ, मैंने गिट ऐड माइनस ए किया और गिट स्टेटस किया, तो ये देखो ये कह रहा है मॉडिफाइड डॉट गिट इग्नोर, मैंने ऐड कर दिया इसको और इसने सारी की सारी लॉग फाइल्स को इग्नोर कर दिया है, ठीक है। तो अगर मान लो मैं लॉग फाइल को चेंज भी करता हूँ, मैं अपनी माई लॉग्स डॉट लॉग में कुछ ऐड करता हूँ, कंट्रोल एस करता हूँ और यहाँ पर जो है गिट ऐड माइनस ए नहीं, सॉरी गिट स्टेटस करता हूँ, तो यहाँ पर ये कह रहा है मॉडिफाइड डॉट गिट इग्नोर, जो पहले कह रहा था वो भी वो अभी भी कह रहा है, ठीक है। तो अभी इसने क्या किया, सारी की सारी डॉट लॉग फाइल्स को इग्नोर कर दिया। मान लो कि आप सारी की सारी उन फाइल्स को इग्नोर करना चाहते हो जिनकी एक्सटेंशन है डॉट सी पी पी, तो आप लोग यहाँ पर star dot C P P लिख सकते हो। इसी तरह आप लोग जो है अपने पैटर्न्स को बना सकते हो। वो सारी फाइल्स आप इग्नोर कर दो जो जो आप चाहते हो। कोई डायरेक्टरी अगर आप इग्नोर करना चाहते हो, जैसे मान लो मैं लॉग्स फोल्डर को इग्नोर कर, मैं एक और डायरेक्टरी बना देता हूँ यार, यहाँ पर इग्नोर नाम से डायरेक्टरी बना दी मैंने। अब अगर मान लो मैं यहाँ पर गिट स्टेटस लिखूँ तो यहाँ पर मुझे कुछ नहीं बता रहा है क्योंकि ये डायरेक्टरी एम्प्टी है। लेकिन जैसे ही मैं इस डायरेक्टरी के अंदर कोई फाइल ऐड करता हूँ, मान लो this dot H T M L, ठीक है, तो क्या होगा, और यहाँ पे कुछ कंटेंट भी ऐड करता हूँ। अब देखना यहाँ पर अगर मैं गिट स्टेटस करूँगा तो ये कह रहा है आपकी जो इग्नोर फोल्डर है वो अनट्रैक्ड है, उसको ऐड कर लो। लेकिन मैं कहूँगा नहीं यार ऐड नहीं करना मुझे, मैं इसको इग्नोर करना चाहता हूँ। तो इस डायरेक्टरी को इग्नोर करने के लिए मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर ऐसे लिख दूंगा इग्नोर। इग्नोर इस फोल्डर का नाम है, ठीक है, ये जो फोल्डर है उसका नाम है, वो फोल्डर का नाम लिख के मैंने स्लैश लगा दिया। स्लैश का मतलब है कि ये एक फोल्डर है, मैं बता रहा हूँ कि ये एक फोल्डर है, ठीक है। अब ये मैंने कर दिया यहाँ पर, कंट्रोल एस से मैंने सेव किया। अब अगर यहाँ पर मैं गिट स्टेटस चलाऊंगा तो ये भूल चुका है इग्नोर को, क्योंकि इसको पता है कि भाई गिट इग्नोर में आ चुकी है फाइल, उसको इग्नोर कर दो। अब अगर मैं गिट ऐड माइनस ए करके, सॉरी मैंने यहाँ पर गलती से क्या लगा दिया, तो एक काम करते हैं कमिट ही मार देते हैं सीधे। मान लो मैंने git commit minus A minus M और यहाँ पर मैसेज लिख दिया कमिट मैसेज। अब कमिट मैसेज आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए कि कोई भी इंसान अगर देखे तो उसको पता चल जाए कि आपने अपनी रिपो के साथ क्या किया हुआ, ऐसा नहीं हो कि आपने कुछ भी लिख दिया। तो आप लोग जैसे कि देख सकते हैं, अब मैं गिट लॉग माइनस पी और माइनस थ्री करूँगा, माइनस पी माइनस थ्री से तीन लास्ट के कमिट मैसेज देखूंगा तो मुझे डिफ के साथ दिखाएगा। मैं एरो की से देखो नीचे भी आ सकता हूँ, ऊपर भी आ सकता हूँ, तो एक मुझे पूरी पिक्चर दिख रही है कि भाई क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, ठीक है। और क्यू दबा के मैं क्विट कर दूंगा, जो क्यू की होती है ना कीबोर्ड में, उसको दबा के क्विट कर दो आप। तो मैं आशा करता हूँ कि ये गिट इग्नोर आप लोग को समझ में आया होगा। अब मैं बात करूंगा यहाँ पर ब्रांचेस की। अब ये ब्रांचेस जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। मैं यहाँ पर आप लोग को ब्रांचेस के बारे में सिर्फ उतना बताऊंगा जितना आप लोग को ज़रूरी है, ठीक है। अब यहाँ पर करेंगे क्या, हम जल्दी से क्लियर कर देंगे यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर गिट स्टेटस चलाएंगे। गिट स्टेटस में देखो हमारा ब्रांच मास्टर पे कुछ कमिट करने के लिए नहीं है, वर्किंग ट्री हमारा एकदम क्लीन है।
अब यहाँ पर मैं करूँगा क्या, एक ब्रांच बनाऊंगा। अब आप लोग कहोगे यार ब्रांच क्या होती है। ब्रांच का मतलब मैं आप लोग को समझाता हूँ एक एग्जांपल से। मान लो आप लोग यहाँ पर काम कर रहे हो अपने प्रोजेक्ट में और ये एक बहुत ही क्रिटिकल प्रोजेक्ट है, यानी कि इतना क्रिटिकल प्रोजेक्ट है कि अगर आपने कुछ मैसअप कर दिया तो आपकी नौकरी भी जा सकती है। आप जहाँ पर काम कर रहे हो, जैसे मान लो फेसबुक पर आप काम कर रहे हो और आपने देखा कि यार कुछ गड़बड़ है, लेकिन ये जो आपकी वेबसाइट है वो बिल्कुल सही सही चल रही है और ये प्रोडक्शन में है। अब मान लो कि आपके दिमाग में आया कि यार यहाँ पे एक एक्स्ट्रा ये लगा हुआ है, इसको मैं हटा देता हूँ, लेकिन अगर इस हटाने के चक्कर में आपने वेबसाइट डाउन कर दी कुछ गलती से, तो आपकी नौकरी भी जा सकती है। तो अगर आप लोग अपने मालिक को बताएंगे, अपने मैनेजर को बताएंगे कि सर मैं तो सिर्फ कोशिश कर रहा था कि अच्छी कर दूं वेबसाइट, लेकिन वो बोलेगा यार लेकिन तुमने तो डाउन कर दी वेबसाइट और हमारा तो नुकसान हो गया। तो इस चीज़ों से बचने के लिए हम क्या करेंगे, बात करेंगे ब्रांचेस की कि ब्रांच क्या होता है, ठीक है। ब्रांच से क्या होता है, एक अलग कॉपी बन जाती है, एक आप अपनी एक अलग कॉपी बना लेते हो और उस पर काम करते हो। तो उससे क्या होता है, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, जो मास्टर ब्रांच होती है उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अब बता दो मास्टर क्या होता है। एक हम तब से देख रहे हैं कि यार on branch master nothing to commit, on branch master nothing to commit, मतलब क्या है इसका? इसका मतलब मैं आप लोग को बताता हूँ क्या है। मास्टर बाय डिफ़ॉल्ट आपकी जो मेन ब्रांच है वो होती है, ठीक है। तो मेन ब्रांच आपकी मास्टर होती है, जो भी काम है वो मास्टर पे किया जाता है। अब मान लो कि आप एक नया डेवलपमेंट करना चाहते हो तो आप एक नई ब्रांच निकाल सकते हो, एक नई ब्रांच चेकआउट कर सकते हो। तो अगर मैं यहाँ पर लिखूँ गिट ब्रांच और मैं यहाँ पर लिखूँ, मान लो आप इसको फिक्स करना चाहते हो, क्या फिक्स करना चाहते हो आप, मान लो फीचर्स ऐड करना चाहते हो, तो feature one, feature one add करना चाहते हो आप, ठीक है। मैं सिर्फ ये लगाऊंगा। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मान लो मैं गिट यहाँ पर लिखता हूँ ब्रांच, तो ये मुझे बता रहा है कि फीचर वन और मास्टर है, दो ब्रांचेस। पहले मैं इस कमांड को रन करता तो सिर्फ ये आता मास्टर, तो ये अभी मास्टर को हरे से दिखा रहा है, कह रहा है आप मास्टर ब्रांच में हैं, लेकिन मैं अपनी फीचर ब्रांच में भी जा सकता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, मैं लिख दूंगा यहाँ पर गिट चेकआउट और फीचर, ठीक है, फीचर वन सॉरी। तो गिट चेकआउट फीचर वन लिखूंगा तो क्या होगा, ये कह रहा है switch to branch feature one. Git status करूँगा तो फीचर वन पे कुछ कमिट करने के लिए नहीं, क्योंकि यहाँ से मैंने चालू करके एक ब्रांच निकाल ली है। तो जितना काम हो चुका था वहाँ से चालू करके अब मैं यहाँ पर अपना काम कर सकता हूँ बिना मास्टर को चेंज किए, क्योंकि मास्टर मेन ब्रांच है, मास्टर के साथ कुछ उंगली नहीं करनी है जब तक मुझे परमिशन ना मिले, जब तक मैं सीनियर मैनेजमेंट से ये ना पूछ लूँ कि फीचर वन को मर्ज करूँ मास्टर में या नहीं। तो बाद में अगर मान लो मैंने फीचर वन में बहुत अच्छी बना, बना दी वेबसाइट अपनी, तो मेरा जो मैनेजर है वो मुझसे कहेगा कि यार तुमने तो बहुत ही अच्छा काम किया है, तो यार तुम हैरी एक काम करो, फीचर वन को मास्टर में मर्ज कर दो, क्योंकि अभी तुम्हारी जो फीचर वन ब्रांच है ना वो हमारी मास्टर से बेटर है, तो तुम मर्ज कर दो। तो मैं आराम से गिट के मर्ज कमांड को यूज़ करके मर्ज कर दूंगा। तो ये फीचर गिट का किलर फीचर है, इसको मैं कहूँगा कि ये सबसे अच्छा फीचर है गिट का, और ये एक ऐसा फीचर है कि यार आप लोग को सबको इस्तेमाल करना चाहिए। तो चलो यार इसको इस्तेमाल करते हैं। मान लो मैंने यहाँ पर क्या किया, ये चेंज किया, ये चेंज किया और कंट्रोल एस से सेव किया, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, गिट स्टेटस लिखूंगा, ज़रूरी नहीं है आप हर बार गिट स्टेटस लिखें, लेकिन मैं ऐसा समझता हूँ कि गिट स्टेटस लिखना चाहिए बार बार, ताकि पता तो चले यार कि क्या चल रहा है। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, गिट ऐड माइनस ए करूँगा, ठीक है, और मैं लिखूँगा गिट कमिट माइनस एम, और उसके बाद मैं क्या लिखूँगा, मैं लिखूँगा फिक्स्ड एक्स्ट्रा ब्रैकेट्स, ठीक है, ब्रैकेट्स, ठीक है, मैंने यहाँ पर फिक्स कर दिया एक्स्ट्रा ब्रैकेट्स। उसके बाद मैं कहूँगा, अब मैं गिट स्टेटस करूँगा, अगर मैं गिट स्टेटस करूँगा तो देखो कह रहा है on branch feature one nothing to commit, ठीक है, मैंने ये कमिट कर दिया। मान लो मुझे कॉल आ जाता है मैनेजर का, कहता है कि यार तुम क्या कर रहे हो, मैं कहूँगा यार मैं कुछ फीचर पे काम कर रहा हूँ। वो कहेगा कि यार वो जो एक्स्ट्रा ब्रैकेट था ना वो हमने जानबूझ के लगाया था, वो हमने इसलिए लगाया था ताकि हम यहाँ पर एक कमेंट ऐड कर दें उसके नीचे। तो मुझे सिर्फ इतना करना है, मैं क्या करूँगा, लिखूँगा git checkout master. Git checkout master करूँगा तो मैं अपनी मास्टर ब्रांच में वापस पहुँच जाऊँगा। मैंने यहाँ पर कुछ भी किया हो कोई मतलब नहीं है उससे, मैं सीधे वापस पहुँच जाऊँगा मास्टर में। देखो मैंने एंटर किया, मेरे ब्रैकेट वापस आ गए, देखो यहाँ ब्रैकेट वापस आ गए, ठीक है। अब मान लो एक और कॉल आता है मुझे कि यार तुमने क्या ब्रैकेट फिक्स कर दिए थे, तुम यार एक काम करो अभी के लिए तो यहाँ पर सिर्फ एच टी एम एल को एच टी एम एल टू कर दो या फिर थ्री कर दो और अपने ब्रैकेट को फिक्स कर लो, ठीक है। तो मैं इस तरह के काम कर सकता हूँ। तो मैं अब यहाँ पर क्या करूँगा, मैं इसको कंट्रोल जेड कर देता हूँ और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सिंपली मैं यहाँ पर लिखूँगा, मैंने स्विच टू ब्रांच मास्टर किया इसको। अब मैं क्या करूँगा, वापस से अपनी फीचर वन ब्रांच में चला जाऊँगा। तो अगर मैं एफ दबा के टैब दबाऊंगा तो वो ऑटो कंप्लीट कर लेगा। तो मैंने गिट चेकआउट फीचर वन किया, इससे क्या होगा, मैं अपने फीचर वन में चला जाऊंगा। अब मैं अपनी फीचर वन ब्रांच में आ गया हूँ। मैं अपनी आपको ये वी एस कोड दिखाऊंगा तो देखो यहाँ पर मैं आ चुका हूँ। और मैं यहाँ पर एक काम करूँगा, एक कमेंट भी ऐड कर दूंगा, दिस, मैं यहाँ पर लिखूंगा this file has been has been fixed by Harry on branch feature one, feature one, ठीक है। और यहाँ पर इसको टी को कैपिटल कर देते हैं और यहाँ पर इसको मैंने कमेंट कर दिया। कंट्रोल स्लैश मैंने शॉर्टकट बना रखा है खुद से, यहाँ शॉर्टकट्स में जाके मैं वी एस कोड का वीडियो बना दूंगा अगर आप लोगों ने कमेंट किया तो। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैंने यहाँ पर गिट चेकआउट फीचर वन किया, स्विच कर लिया फीचर वन ब्रांच में। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, git commit git commit minus A minus M added comment, ठीक है, मैंने ऐड कर दिया कमेंट। गिट स्टेटस करूँगा तो यहाँ पर मेरा ये आ गया है। अब मैं मैंने ये कमेंट, ये मेरी फाइल अभी ऐसी दिख रही है, ठीक है। अब अगर मैं आ जाता हूँ वापस से अपनी मास्टर में तो मैं गिट चेकआउट मास्टर करूँगा, ठीक है। गिट चेकआउट मास्टर किया तो मैं वापस से अपनी मास्टर वाली पोजीशन में आ गया। गिट स्टेटस करूँगा तो कह रहा on branch master nothing to commit. और अगर मैं वापस से अपनी फीचर वन ब्रांच में जाना चाहता हूँ तो गिट चेकआउट फीचर वन करूँगा, मैं यहाँ पर आ गया। यहाँ पर गिट स्टेटस करूँगा तो यहाँ पर भी मुझे वही बताएगा कि आपकी जो फीचर वन ब्रांच है उसमें कुछ कमिट करने के लिए नहीं है। तो इससे क्या होता है कि आप लोग आराम से अपना काम कर सकते हो। अब मान लो मान लो मैं मर्ज करना चाहता हूँ इसको मास्टर के अंदर, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो मास्टर में आऊँगा, तो मैं गिट चेकआउट मास्टर करूँगा। सबसे पहले गिट चेकआउट मास्टर करूँगा। अब यहाँ पर अगर मैं git log minus P minus two करूँगा तो देखो आखिरी के दो कमेंट्स हैं वो क्या हैं, वो मेरे आखिरी के दो कमेंट्स, एक तो ये मेरा कमिट मैसेज मैंने लिखा हुआ है सिर्फ, और उसी के साथ साथ मैंने यहाँ पर और भी लिखे हुए हैं कुछ commit, ignored some files and edit git ignore. मैं चाहता हूँ कि ये जो दो चेंजेस मैंने अपनी फीचर वन ब्रांच में किए हैं ना, वो यहाँ पर मर्ज हो जाएँ। तो मैं क्या करूँगा, गिट का मर्ज कमांड इस्तेमाल करूँगा। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा गिट मर्ज फीचर वन, ठीक है, और एंटर मार दूंगा, ठीक है। तो मैंने क्या किया, इसको मर्ज कर दिया। तो अब क्या हुआ, ये फीचर वन ब्रांच मर्ज हो चुकी है मेरी मास्टर में, ठीक है। तो ये कितना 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 अच्छा फीचर है, आप लोग देखो। अगर मैं यहाँ पर वापस से वो git log minus P minus two करूँगा तो ये देखो इसमें आ गए सारे के सारे वो कमिट्स जो कि मैंने फीचर में मार फीचर में मारे थे, ठीक है। देखो ये आ गया एक तो, और मैंने यहाँ पर सिर्फ दो कमिट्स को लिखा था, फिक्स्ड एक्स्ट्रा ब्रैकेट्स था एक, और एक एडिट कमेंट था, ठीक है। तो जैसे कि आप लोगों ने देखा कि हम लोगों ने क्या किया, एक पहले नई ब्रांच बनाई, उसको अप्रूव करवा लिया, और उसके बाद एक बार वो अप्रूव हो गई तो क्या होगा, हम उसको मास्टर में मर्ज कर देंगे। और जैसे कि मैंने देखा, जैसे कि आप लोगों ने देखा कि मैंने इस कोड को अच्छा कर दिया, उसके बाद मैंने मास्टर में मर्ज कर दिया। तो मैं आशा करता हूँ ये आप लोग को समझ में आया होगा। अब ब्रांच ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ आप एक चेकआउट कर सकते हो, आप कितनी भी ब्रांचें बना सकते हो, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को एक कमांड के बारे में बताऊंगा, कमिट नहीं कमांड के बारे में। कमांड क्या है वो वो कमांड मैं पहले क्लियर कर लेता हूँ, क्लियर नहीं था बाय the way वो कमांड। वो कमांड था एक ऐसा कमांड जो कि आपकी एक नई ब्रांच बनाएगा और आपको उस ब्रांच में पहुंचा देगा। अगर मैं यहाँ पर लिखूंगा गिट, मैं गिट ब्रांच लिखूंगा अभी यहाँ पर, तो ये देखो कह रहा है दो ब्रांचें हैं आपकी, एक फीचर वन मास्टर। अगर मैं गिट चेकआउट यहाँ पर फीचर वन कर दूंगा तो ये यहाँ पर मुझे क्या करेगा, अब मैं अगली बार रन करूँगा तो ये कह रहा है आप फीचर वन ब्रांच पे हैं। उसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा, गिट चेकआउट मास्टर करूँगा तो ये मुझे क्या करेगा, ये मुझे बताएगा कि आप मास्टर ब्रांच में हैं। अब अगर मान लो मैं चाहता हूँ एक नई ब्रांच बनाना, तो क्या होगा, वो सिर्फ ब्रांच बनेगी और मैं मास्टर में ही रहूँगा। लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं डायरेक्टली उस ब्रांच में चला भी जाऊँ और वो बन भी जाए। तो मैं लिखूँगा गिट चेकआउट माइनस बी, और मान लो मैं चाहता हूँ कुछ, मान लो मैं फ्लास्क ऐड करना चाहता हूँ। फ्लास्क पाइथन का हमारा एक फ्रेमवर्क है, अगर आप लोग को नहीं पता तो मान लो मैं फ्लास्क इंटीग्रेशन मैं इस नाम से बनाना चाहता हूँ अपनी ब्रांच को, तो ये कह रहा है switch to a new branch Flask integration. अब मैं अगर यहाँ पर गिट ब्रांच करूँगा तो मैं वहाँ पर ये ये ब्रांच बन भी चुकी है और मैं इस ब्रांच में स्विच भी हो चुका हूँ। तो दो दो काम हो चुके हैं यहाँ पर। एक तो फ्लास्क इंटीग्रेशन ब्रांच मैंने बनाई, उसी के साथ साथ मैंने क्या किया, फ्लास्क इंटीग्रेशन ब्रांच पे स्विच कर लिया। तो ये दो ब्रांचें मैंने बना ली हैं। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसमें कोई भी काम करूँगा। मान लो फ्लास्क इंटीग्रेशन करने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर कुछ फाइल्स ऐड करूँगा। मान लो मैं यहाँ पर ऐड करूँगा, मान लो मैंने ऐड किया underscore underscore init underscore underscore dot py, और उसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा, नेट पे जाऊँगा, लिखूँगा minimal Flask app. By the way आप लोग को सीखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप लोग फ्लास्क नहीं सीखना चाहते, अगर आपका गिट सीखने का मकसद पाइथन प्रोग्रामिंग नहीं है तो कोई बात नहीं। यहाँ पर आप लोग जो मैं कर रहा हूँ, आप लोग उसको सिर्फ इतना देखो कि मैं एक नया कोड ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ पर मेन लिखूँगा, भाई इंटेलिसेंस को क्या हो गया, मेरी मेरी नहीं वी एस कोड की। तो अब यहाँ पर क्या करेंगे, लिख देंगे ऐप डॉट रन और debug is equal to true, ठीक है, debug is equal to true, ठीक है, कंट्रोल से सेव कर देंगे इसको, और ये एक फ्लास्क ऐप बन चुकी है। लेकिन अगर अभी मैं यहाँ पर गिट स्टेटस करूँगा तो ये कह रहा है कि आपने एक नई फाइल ऐड की है, तो मैं गिट ऐड माइनस ए करूँगा, गिट कमिट लिख दूंगा, यहाँ पर गिट कमिट लिखूंगा और यहाँ पर लिख दूंगा minus M edit Flask minimal file, ठीक है, इतना लिख देते हैं, सिर्फ ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। गिट स्टेटस करूंगा अभी यहाँ पर, तो ये कह रहा है on branch Flask integration nothing to commit. मान लो मुझे कॉल आता है कि यार हैरी हम लोग को क्या है about dot H T M L को थोड़ा अच्छा करना है, कुछ कुछ प्रॉब्लम आ रही है, मैं गिट चेकआउट मास्टर कर दूंगा, ठीक है, गिट चेकआउट मास्टर कर दूंगा। जैसे ही मैंने गिट चेकआउट मास्टर किया, देखो डिलीटेड फ्रॉम डिस्क दिखा रहा है, ये उड़ चुकी है फाइल अब, ठीक है, ये जा चुकी है मेरी फाइल। अब मैं क्या करूँगा, मैं कभी भी कोई भी चेंज करूँगा डायरेक्टली नहीं करूँगा, मैं ब्रांच चेकआउट करके करूँगा, क्योंकि चेंज करते करते अगर मैंने कुछ मैसअप कर दिया और वो गड़बड़ हो गई अगर, तो मुझे उसका जो है काफ़ी हर्जाना भरना पड़ेगा, ठीक है। हर्जाना आपका हो सकता है पैसों के रूप में, हर्जाना आपका हो सकता है नौकरी खोने के रूप में, हर्जाना आपका कुछ भी हो सकता है। तो आप लोग को कोई ऐसा काम नहीं करना है जो कि आप लोग को एक डम डेवलपर दिखाए। आप लोग को अपने आप को एक इंटेलिजेंट प्रोग्रामर, एक इंटेलिजेंट डेवलपर के तौर पर रखना है। और अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर मान लो मैंने about dot H T M L को चेंज कर दिया, मैंने about dot H T M L में लिख दिया एडिट कमेंट्स, ठीक है, कंट्रोल एस से सेव किया इसको। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं सिंपली लिखूँगा गिट स्टेटस, ठीक है। अब मैं यहाँ पर मास्टर ब्रांच में हूँ अभी, तो मैं गिट ऐड लिख दूंगा, मैं गिट मैं कमिट ही कर देता हूँ यहाँ डायरेक्ट, हमारा जो कमिट का शॉर्ट मैसेज है वो यूज़ करके मॉडिफाइड अबाउट, ठीक है, ये कर दिया मैंने। कभी भी इस तरह के मैसेज आप डालना मत, ये सिर्फ एक मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, क्योंकि जब आप कमिट करते हो, अगर आप लिखोगे मॉडिफाइड the file, तो यार मॉडिफाई कमिट का मतलब ही होता है मॉडिफाई किया फाइल। आप ये मैसेज लिख के क्या बता रहे हो, क्या इन्फॉर्मेशन ऐड कर रहे हो आप। तो कमिट मैसेज एक ऐसा मैसेज होना चाहिए जो कि कुछ वैल्यू ऐड करे, कुछ इन्फॉर्मेशन ऐड करे, ठीक है। इतना किया हमने। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर गिट स्टेटस चलाऊंगा। गिट स्टेटस चलाया मैंने तो on branch master nothing to commit. अब अगर मान लो मैं करता हूँ git checkout Flask integration, Flask integration, तो ये देखो मेरा जो इनिट वाली फाइल थी वो वापस आ चुकी है। अब मैं अपना काम कर सकता हूँ, जो मैंने पहले काम किया था वो, जो मैंने पहले बनाई थी फाइल्स वगैरह वो सब मुझे मिल चुकी हैं, तो मैं अपनी ब्रांचेज स्विच कर सकता हूँ बहुत ही आराम से। तो यार गिट का सबसे बड़ा फ़ायदा यही है, ठीक है। अब गिटहब की बात करते हैं कि गिटहब क्या है। गिटहब एक होस्टिंग सर्विस है गिट रिपोजिटरीज के लिए। गिटहब क्या होता है, क्यों होता है, कैसे होता है, ये बताता हूँ आप लोगों को। देखो गिटहब में क्या होता है कि ये जो गिट रिपोजिटरी हमने यहाँ पर बनाई है वो हम होस्ट कर सकते हैं वहाँ पर। अभी क्या है कि अगर मैं गिटहब पे जाऊँ यहाँ पर, अब बहुत सारे लोग ऐसे होंगे, अरे यार मैं गिटहब भी टाइप नहीं कर पा रहा हूँ, गिटहब एक वर्ड है, चलो कोई बात नहीं, खुल जाएगा, इतना सोचने वाली बात नहीं है। गिटहब में अगर मैं जाऊँ यहाँ पर तो आप लोग एक अकाउंट तो सबसे पहले बना लो। अगर मान लो आप प्रोग्रामर हो और आपके पास गिटहब अकाउंट नहीं है तो यार मैं कहूँगा कि सबसे पहला काम ये करो, आप खाना भी मत खाना इस वीडियो के बाद, गिटहब अकाउंट बनाना पहले, उसके बाद पानी या खाना खाना, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है, हम लोग को एक अकाउंट बनाना है सबसे पहले। एक बार हम अकाउंट बनाएंगे गिटहब पे, उसके बाद क्या होगा, हम लोग को आ, अपनी रिपोजिटरीज जो है हम लोग वहाँ पर पुश कर पाएंगे। तो मैं प्लान्स में जाता हूँ, इसकी क्या पेड है या फ्री सर्विस है। देखो ये एक फ्री सर्विस है, अनलिमिटेड पब्लिक रिपोजिटरीज आप डाल सकते हो और अनलिमिटेड प्राइवेट रिपोजिटरी डाल सकते हो। लेकिन अनलिमिटेड प्राइवेट रिपोजिटरी डालोगे, प्राइवेट का मतलब सिर्फ आप देख सकते हो उस कोड को, कोई जनता नहीं देख सकती गिटहब की। लेकिन अगर आपने पब्लिक कर दी तो जनता देख लेगी, ठीक है। तीन कोलैबोरेटर फॉर प्राइवेट रिपोजिटरी, जो कि ठीक है, तीन कोलैबोरेटर। अब आप आपकी कंपनी है अगर तो आप ये प्रो वाला प्लान खरीद लो, लेकिन अगर आपकी कंपनी नहीं है तो आप क्या करोगे, आप सिंपली यहाँ पर तीन कोलैबोरेटर आपके रहेंगे, सिर्फ तीन लोग उसमें कमिट वगैरह कर सकते हैं, जो कि ठीक है यार, क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है। अगर आप लोग पैसे बचाना चाहते हो तो आप फ्री, मैं तो फ्री प्लान में ही इनरोल्ड हूँ, मैंने तो कुछ प्रो वरो ख़रीदा नहीं है। अब यहाँ पर क्या है कि गिटहब एक अच्छी सर्विस है, एक रिलायबल सर्विस है, फास्ट सर्विस है और माइक्रोसॉफ्ट की है ये, तो मैं ये कहूँगा कि कभी भी आपको धोखा नहीं देगी, इसलिए मैं कहूँगा गिटहब इस्तेमाल करो। अब तो गिटहब ही इस्तेमाल करो क्योंकि अनलिमिटेड प्राइवेट रिपोजिटरीज आ चुकी हैं यहाँ पर। पहले बिट बकेट, गिटलैब, इस तरह की जो गिट होस्टिंग सर्विसेज थी वो यूज़ की जाती थी, क्योंकि लोग क्या कहते थे कि यहाँ पर प्राइवेट रिपोजिटरी के पैसे ले रहा है गिटहब, तो पैसे बचाने के लिए लोग वहाँ जाते थे। लेकिन अब क्योंकि फ्री कर दी गई है तो मैं कहूँगा कि आप यहीं पर रहो। अब इसको कैसे इस्तेमाल करते हैं वो मैं आप लोग को बताऊँगा। तो सबसे पहले तो एक अकाउंट बना लो। यहाँ पर अकाउंट कैसे बनाओगे, ऊपर जाके साइन अप पे क्लिक करना है और यहाँ पर अपनी डिटेल्स डाल के आराम से अकाउंट बना लेना है, बन जाएगा अकाउंट, टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। एक बार ये अकाउंट आप लोगों ने बना लिया, उसके बाद आप लोगों को क्या करना है मैं आप लोगों को बताता हूँ क्या करना है। मैं जाऊँगा अपने गिटहब अकाउंट में। तो यार मैंने लॉगिन कर लिया अभी यहाँ पर गिटहब में। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सिंपली एक नई रिपोजिटरी बनाने के लिए ऊपर प्लस पे क्लिक करूँगा। तो मैं न्यू रिपोजिटरी पे क्लिक करूँगा। न्यू रिपोजिटरी पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर रिपोजिटरी का नेम लिख दूंगा गिट, मैं यहाँ पर लिखूंगा गिट इन वन वीडियो, ठीक है। मैं कुछ इस तरह से लिखूंगा गिट इन वन वीडियो। उसी के साथ साथ मैं क्या करूंगा, यहाँ पर गिट इन वन वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिख दूंगा। मान लो डिस्क्रिप्शन मैंने लिख दिया यहाँ पर this is my repo, this is my repo लिख दूंगा यहाँ पर। और ये लिखने के बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सिंपली पब्लिक कर दूंगा इसको और this is my first repo लिख देता हूँ यहाँ पर, first repo while shooting Git in one video. तो मुझे याद रहेगा कि यार रिकॉर्डिंग लिखता हूँ, शूटिंग नहीं यार, ऐसा लग रहा है ऐसे recording Git in one video, ठीक है। रिपोजिटरी लिखता हूँ, रिपो वीपो नहीं, रिपोजिटरी, ठीक है। एकदम प्रोफेशनल इन्वायरमेंट में आप लोग कभी जाओगे तो रिपो वीपो मत बोलना, रिपोजिटरी बोलना।
प्राइवेट पे क्लिक कर दूंगा, यहाँ पर क्रिएट रिपोजिटरी पे क्लिक कर दूंगा। अब क्या होगा यहाँ पर, अब ये होगा कि मेरी जो ये रिपोजिटरी है वो बन चुकी है और मैंने इसको प्राइवेट कर दिया, तो आप लोग इसको नहीं देख सकते। तो आप लोग अगर आओगे यहाँ पर और देखने की कोशिश करोगे नहीं दिखेगी आपको। तो ये आप लोग करना, प्राइवेट करना अपनी रिपोजिटरी को। अब यहाँ पर सिंपली मैं क्लियर कर दूंगा, क्लियर करके एक गिट स्टेटस भी मार लेता हूँ, क्या है तो कुछ नहीं है। गिट चेकआउट मास्टर कर देता हूँ, चेकआउट मास्टर, और यहाँ पर भी गिट स्टेटस करूँगा तो सब कुछ ठीक है, क्लियर कर दूंगा टर्मिनल अपना, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको मिनिमाइज़ करके सिंपली क्या करूँगा यहाँ पर, सबसे पहले मैं आप लोग को एक आध दो चार चीज़ें बताता हूँ। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको गिनिट गिट इनिट वगैरह तो सब मैंने कर दिया है। मैं यहाँ पर आप लोग को रिमोट रिपोजिटरी के बारे में बताता हूँ। तो मैंने अभी तक आप लोग को रिमोट के बारे में कुछ बताया नहीं है। देखो क्या होता है, हम एक रिमोट रिपोजिटरी बनाई है, अभी अभी हमने बनाई है। हम क्या करेंगे, इस रिमोट रिपोजिटरी के अंदर इस वाली जो हमारी ये जो लोकल रिपोजिटरी है उसको पुश करेंगे। लोकल रिपोजिटरी को पुश कर देंगे और पुश करने के बाद सिंपली क्या होगा, हमारी ये रिपोजिटरी चली जाएगी, ठीक है। तो अभी यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सिंपली मैं यहाँ पर ऐड कर दूंगा रिमोट। तो रिमोट का मतलब क्या है, एक ऐसा यूआरएल जहाँ पर हम अपनी रिपोजिटरी को होस्ट करेंगे। तो मैं कनेक्ट कर रहा हूँ अपनी लोकल गिट रिपोजिटरी को और अपनी रिमोट गिट रिपोजिटरी को। तो मैं रिमोट यहाँ पर लिख रहा हूँ गिट रिमोट ऐड ओरिजिन। ये क्या करेगा, ये ऐड करेगा ओरिजिन। तो ये यहाँ पर राइट क्लिक करके पेस्ट कर दूँ, ये क्या करेगा, गिट रिमोट ऐड ओरिजिन। ये कहेगा कि जो एक ओरिजिन नाम का रिमोट ऐड कर दो, तो इस यूआरएल का शॉर्ट नेम ओरिजिन हो जाएगा, ठीक है। तो मैं बाद में ओरिजिन नाम से इस यूआरएल को पुकार सकता हूँ। ध्यान से आप लोग इस बात को समझो, अगर नहीं समझ आए तो वीडियो पॉज करके थोड़ा पीछे करके फिर से देख लो। एंटर मारूंगा, ठीक है। अब क्या होगा, मेरी रिमोट रिपोजिटरी जो है मेरी यहाँ पर ऐड हो गई। अब मैं यहाँ पर लिखूंगा गिट रिमोट, तो यहाँ पर सिर्फ एक रिमोट है ओरिजिन, ठीक है। और गिट रिमोट माइनस we लिखूंगा तो क्या होगा, मुझे यूआरएल बता रहा है कि आप फैच कहाँ से करोगे, पुश कहाँ से करोगे, ठीक है। अब फैच पुश भी बताऊंगा क्या होता है। यहाँ पर गिट रिमोट अभी ऐड हो चुका है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर लिखूंगा गिट पुश ओरिजिन मास्टर, इसका मतलब होता है कि पुश कर दो ओरिजिन जो मेरा है वहाँ पर मास्टर ब्रांच को, एंटर मारूंगा, ठीक है। तब ये मुझे क्या बताएगा, ये मुझे ये नहीं बताएगा कि आपको परमिशन नहीं है इस रिपोजिटरी में राइट करने की, ये बताएगा कि ये रिपोजिटरी है ही नहीं, क्योंकि ये तो एक प्राइवेट रिपोजिटरी है ना। तो गिटहब आपको ये जानकारी क्यों देगी रिपोजिटरी है किसी की या नहीं है, तो ये जानकारी गिट आपको नहीं देगा। तो अब आप क्या करोगे, रिपोजिटरी पे रीड राइट एक्सेस लोगे, और एक्सेस लेने के लिए आप क्या करोगे, जाओगे यहाँ पर अपनी सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आप लोग को सिंपली करना क्या है, यहाँ पर जाना है S S H and G P G keys के अंदर। अब यहाँ पर ये आप लोग को एक गाइड देता है जनरेटिंग एस एस एच कीज़। अब मैं एस एस एच की क्या होता है एक बहुत ही शॉर्ट में बताऊंगा, ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा। हम क्या करेंगे, एक्सेस देंगे अपने गिटहब अकाउंट को, अपने गिटहब अकाउंट का अपने कंप्यूटर को। तो इस कंप्यूटर से मैं जो भी काम करूँ, मैं चाहता हूँ कि गिटहब अकाउंट में ऑटोमेटिकली रीड राइट होता रहे। तो क्या होगा, मैं एक एस एस एच की डिप्लॉय करूँगा। तो जो स्टेप्स मैं अभी ले रहा हूँ यहाँ पर आप लोग को लेना है वो, और मैं आप लोग को दिखाता हूँ यहाँ पर।
देखो यहाँ पर ये क्या कह रहा है, add a new S S H key to your GitHub account, generating a new S S H key में आप लोग जाओ and add it to S S H agent, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, ये यहाँ पर एस एस एच की जेन ये करेंगे और मैं इसको यहाँ पर पेस्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर ईमेल को अपने रिप्लेस कर देता हूँ Harry at code with Harry dot com से, Harry at code with Harry dot com से। इसको मैं कॉपी करूँगा यहाँ पर और यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा और यहाँ पर राइट क्लिक पेस्ट कर दूंगा, एंटर मारूंगा। तो ये क्या कह रहा है, कह रहा है जनरेट कर रहा हूँ मैं प्राइवेट पब्लिक की। तो मैं एंटर मारूंगा यहाँ पर, और अभी तो मेरी तो ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है तो मैं ओवरराइट कर दूंगा, और आप लोग लेकिन जो है इसको जनरेट कर लेना। तो मैं ओवरराइट करूँ या नहीं करूँ मुझे समझ नहीं आ रहा, नहीं करता हूँ ओवरराइट, तो मैंने नो कर दिया। लेकिन अगर आप लोग येस करोगे, चलो मैं करके ही दिखा देता हूँ आप लोग को, मैं अपनी जो बाकी चीज़ें बाद में फिक्स कर लूँगा। एंटर मारूंगा यहाँ पर, मान लो मैंने येस किया यहाँ पर, ब्लैंक छोड़ दो पैराफ्रेज को, एक मेरा जो है यहाँ पर की जनरेट हो चुकी है। की जनरेट करने के बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं, मेरी की जनरेट हो गई है यहाँ पर, इस की को अब मुझे डिप्लॉय करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, देखो यहाँ पर ये सारी की सारी स्टेप्स बता रहा है। अगर आप लोग नहीं पढ़ना चाहते हो इस चक्कर में तो आप लोग सिंपली यहाँ पर ये ईवैल रन कर दो, ये वाला ईवैल रन कर दो आप। इससे क्या होगा, आपकी एजेंट की प्रोसेस आईडी मिल जाएगी आपको। अब आपको क्या करना है, एस एस एच ऐड करना है, ये कमांड चलाना है एस एस एच ऐड वाला। इससे क्या होगा, मैं राइट क्लिक करके पेस्ट करता हूँ और मैं यहाँ पर सिंपली इसको हटा देता हूँ, कुछ इस तरह कर देता हूँ। और अगर आप लोग को इसकी जानकारी दे लेनी है ज़्यादा तो आप इसको पढ़ सकते हो। आपकी एस एस एच प्राइवेट की को एस एस एच एजेंट में हमने अभी ऐड कर दिया है। अब हमें क्या करना है, हमें सिंपली अपनी इस एस एस एच की को डिप्लॉय करना है, डालना है हमको कहाँ पर, अपने गिटहब अकाउंट में, ठीक है। तो ये यहाँ पर देखो, यहाँ पर कहीं ना कहीं इसने बताया होगा किस तरह डालना है गिटहब अकाउंट में, checking for existing S S H keys, हाँ adding a new S S H key to your GitHub account. तो यहाँ पर हम लोग जाएंगे। अब आप लोग को अब करना क्या है, सिंपली अपनी जो पब्लिक की है उसके कंटेंट को लेके चिपका देना है अपने गिटहब अकाउंट में। तो आप ये कॉपी करो, नहीं तो आप लोग इस वीडियो में मैंने जो जो कमांड चलाए हैं वो आपको दिख ही रहे होंगे। मैंने सबसे पहले ये ये कमांड चलाया यहाँ पर एस एस एच कीजन वाला, उसके बाद मैंने यहाँ पर क्या चलाया, ए, ये ईवैल वाला चलाया। अब मैं यहाँ पर फिर मैंने एस एस एच ऐड चलाया। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको पेस्ट करके यहाँ पर कैट कमांड चलाऊंगा। कैट क्या करता है, कैट सिंपली क्या करता है, आप लोग को दिखा देगा कि इसमें क्या क्या कंटेंट है। तो मैं इसको कॉपी करूंगा, कंट्रोल सी करके कॉपी करूंगा, देखता हूँ कॉपी का क्या है, कंट्रोल इंसर्ट है वैसे, राइट क्लिक करके कॉपी कर लूँगा यार इसको, ठीक है। राइट क्लिक करके कॉपी किया मैंने। इसके बाद मैं क्या करूँगा, जाऊँगा यहाँ पर और अपनी न्यू एस एस एच की में डाल दूँगा। और इसके बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा, कुछ इस तरह ऐड कर दूँगा और यहाँ पर टाइटल में क्या डाल दूँगा, हैरीज पर्सनल कंप्यूटर। तो आप ये जो कंप्यूटर का नाम है आप बहुत ध्यान से इसको रखें, और उससे क्या होगा कि आप लोगों को पता चलेगा कि आपने कौन सी कंप्यूटर की की को कहाँ डाला है। ऐड एस एस एच की करूँगा और जैसे ही मैं ऐड एस एस एच की करूँगा तो ये देखो इसने ऐड कर दिया, रीड राइट एक्सेस है मुझे। अब देखना यहाँ पर अगर मैं करूँगा git push minus U, minus U के बारे में भी बताऊंगा आपको। आप simply minus U origin master लिखो, ओरिजिन मास्टर, जैसे ही मैं एंटर मारूंगा तो यहाँ पर ये कह रहा है कि not found. तो यार मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एस एस एच में स्विच करूँगा अभी जल्दी से, और एस एस एच में स्विच करने के बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा, अपने यू आर एल को चेंज कर दूंगा। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूँगा गिट Remote set URL. Set URL क्या करता है, आपके यूआरएल को चेंज कर देता है। तो ओरिजिन करूंगा और उसके बाद जो है मैं यहाँ पर क्या करूंगा, इसको पेस्ट कर दूंगा शिफ्ट इंसर्ट दबा के। अब मैं अगर ये करूंगा और मैं उसके बाद यहाँ पर गिट रिमोट करूँगा और गिट रिमोट माइनस we करूँ तो ये देखो यूआरएल्स चेंज हो चुके हैं। अब अगर मैं यहाँ पर git push minus U origin master करूँगा तो ये पुश हो जाएगा। तो मैं आशा करता हूँ पुश हो जाइए। तो ये यस किया मैंने और ये जो है पुश हो गया है, जा रहा है, जा चुका है। अब मैं इसको रिलोड करूँगा यहाँ पर, तो आप लोग देखना यहाँ पर ये कह रहा है कि आपकी कह कुछ नहीं रहा है, फाइल्स मेरी आ गई हैं यहाँ पर बेसिकली, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर ब्रांच सिर्फ एक है, देखो वन ब्रांच, लेकिन यहाँ पर तो हमने बहुत सारी ब्रांचेस बनाई थी। अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ गिट चेकआउट फ्लास्क इंटीग्रेशन और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखूँ गिट पुश और उसके बाद लिखूँ minus U origin Flask integration, ठीक है, फ्लास्क इंटीग्रेशन, तो ये क्या करेगा, फ्लास्क इंटीग्रेशन नामक ब्रांच को पुश कर देगा। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, मैं इसको रिलोड करूंगा अगर यहाँ पर, तो ये कह रहा है आपकी एक तो मास्टर ब्रांच है और एक आपकी है फ्लास्क इंटीग्रेशन ब्रांच भी यहाँ पर आ चुकी है, ठीक है। तो दो दो ब्रांचेस हमारी यहाँ पर आ चुकी हैं। अब क्या है कि हम लोग करेंगे क्या, यहाँ पर जितनी भी ब्रांचेस चाहेंगे पुश कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। कोड में जाएंगे तो हमें क्या दिखेगा, मास्टर का कोड दिखेगा। अब यहाँ पर ये कह रहा है कि आपने फ्लास्क इंटीग्रेशन नाम की ब्रांच पुश की हुई है, यहाँ पर आप कंपेयर कर सकते हैं और पुल रिक्वेस्ट मार सकते हैं। पुल रिक्वेस्ट बेसिकली क्या होता है कि एक रिक्वेस्ट होती है जो कि आप लोग मारते हैं रिपोजिटरी के ओनर को, कहते हैं कि यार हम ये पुल रिक्वेस्ट ओपन करना चाहते हैं, हम ये कोड को चेंज करना चाहते हैं, आपके कोड को इंप्रूव करना चाहते हैं, फिर वो बंदा अप्रूव करके जो है ये काम कर देगा। तो यार हमने अभी गिट में, गिटहब में पुश कर दिया कोड अपना, और उसी के साथ साथ हम लोगों ने क्या किया है यहाँ पर एक ब्रांच को भी पुश किया। तो अभी दो ब्रांचेस आ गई हैं। कमिट्स अगर हम चाहें देखना तो हम कमिट भी देख सकते हैं। तो ये देखो यहाँ पर सारे के सारे कमिट्स भी दिखा रहा है, और यहाँ पर मैंने सारे के सारे कमिट्स जो हैं जो किए थे वो मुझे दिख रहे हैं यहाँ पर। अब मान लो कि मैं चाहता हूँ कि यहाँ तक जो काम हुआ था रिपोजिटरी में वो मैं देखना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ क्लिक करूँगा। इसका मतलब है browse the repository at this point in the history. तो जब भी मेरे मेरा कोड कुछ ऐसा दिखता था जब ये कमिट मारा गया था फिक्स्ड एक्स्ट्रा ब्रैकेट्स वाला, तो मैं किसी भी कमिट में जाकर इसको खोल के देख सकता हूँ। जब मैंने स्टार्ट किया था तो मेरा कुछ ऐसा दिखता था, तो मैं इस तरह के काम यहाँ पर कर सकता हूँ, ठीक है। तो सिर्फ एक फाइल थी index dot H T M L, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि हम लोग आराम से ये सारे काम कर सकते हैं। यहाँ पर आराम से हम लोग जो है ब्रांचेस बना सकते हैं, हम लोग मतलब काउंटलेस है यार, लिमिटलेस चीज़ें कर सकते हैं यहाँ पर। तो यार अभी के लिए मैं ये कहूँगा कि आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आया होगा गिट किस तरह काम करता है, और आप लोग को मैं आशा करता हूँ कि गिटहब समझ में आया होगा। अगर आप लोग चाहते हैं और इस तरह के वीडियोस आए आप देखना चाहते हैं तो आप लोग जो है कोड विद हैरी चैनल को सब्सक्राइब करें अभी के अभी, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं गिट का एडवांस ट्यूटोरियल बनाऊं एक, तो मुझे नीचे कमेंट करके वो भी बताना, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। जैसे ये वीडियो 500 शेयर्स क्रॉस करता है, मेरा एक वीडियो आएगा गिट एडवांस ट्यूटोरियल, जिसमें मैं आप लोग को गिट के और एडवांस फीचर के बारे में बताऊँगा। लेकिन ये जो ट्यूटोरियल है, ये जो वीडियो है, ये मैं कहूँगा गिट का ऑलमोस्ट कंप्लीट ट्यूटोरियल है, क्योंकि यहाँ पर मैंने आप लोग को ब्रांचेस बताया, मैंने आप लोग को रिमोट बताया, मैंने सब चीज़ें बताई। एक आध दो चार चीज़ें जो नहीं बताई वो मैं अभी आपको बता देता हूँ। देखो अब क्या है कि हमने बात की थी यहाँ पर माइनस you flag की। अब अगर मैं यहाँ पर सिर्फ गिट पुश लिखूंगा तो ये क्या करेगा, फ्लास्क इंटीग्रेशन में पुश करेगा सीधे, ठीक है। तो git push origin master, git push और git push minus U origin master में ये डिफरेंस होता है। तो अगर मैं यहाँ पर लिखूंगा git push minus U origin master तो ये क्या करेगा, मास्टर ब्रांच में पुश करेगा हमेशा अगली बार जब मैं गिट पुश डालूंगा। तो फिर बार बार मुझे ओरिजिन मास्टर ओरिजिन मास्टर लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये गिट पुश करके वहीं पर पुश करेगा जहाँ पर मैंने पिछली बार माइनस you लगा के जो दिया था। जैसे कि मैंने मान लो अभी माइनस you लगा के लिखा यहाँ पर git push minus U origin master, तब ये क्या करेगा, ऑटोमेटिकली अगली बार गिट पुश करने से मास्टर में ही पुश करेगा, ठीक है। तो एक तो ये चीज़ हो गई। एक चीज़ जो मैंने आप लोग को नहीं बताई थी वो थी गिट क्लोन। तो अगर मैं क्लोन करना चाहता हूँ तब मैं क्या करूँगा, उसके लिए मैं क्या करूँगा, आ जाऊँगा अपने यहाँ डेस्कटॉप में और मैं यहाँ पर एक नया फोल्डर बनाऊंगा। तो मैं आऊँगा यहाँ पर न्यू में और मैं यहाँ पर क्लोन नाम से एक नया फोल्डर बना के अपना यहाँ पर एक गिट बैश खोल लूँगा। अब मान लो मैं जाना चाहता हूँ किसी गिट रिपोजिटरी में, मान लो इसी को हम क्लोन करना चाहते हैं, कोड विद हैरी के गिट इन वन वीडियो को क्लोन करना चाहते हैं, लेकिन ये प्राइवेट है तो आप नहीं कर पाओगे। तो चलो यार एक काम करते हैं, टेंसर फ्लो को क्लोन करते हैं। टेंसर फ्लो थोड़ी बड़ी है, एक काम करते हैं, आ, मैं कुछ भी क्लोन कर सकता हूँ यार, मैं क्या क्लोन करूँ समझ नहीं आ रहा है। तो यार फ्लास्क ब्लॉग है एक, एक मैं फ्लास्क ब्लॉग यहाँ पर सर्च कर रहा हूँ। मैं पब्लिकली सर्च करूँगा तो मैं पहले होम पे जाऊँगा और मैं यहाँ पर फ्लास्क ब्लॉग लिखूँगा, या फिर मैं एक काम करता हूँ सी प्लस प्लस ब्लॉग लिख देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। कुछ ना कुछ तो आएगा खुल के, और जैसे ही आएगा यहाँ पर मैं उसको खोल दूंगा। तो यहाँ पर आ, कुछ किसी ने कोई रिपोजिटरी बनाई हुई है, यहाँ पर देखो कुछ मैं क्या क्लोन करूँ समझ नहीं आ रहा मुझे। तो मान लो मैं ये क्लोन करना चाहता हूँ, ठीक है, सी पी पी ब्लॉग नाम से है। मैं क्या करूँगा, इसका जो यू आर एल है उसको कॉपी करूँगा और कॉपी करने के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूँगा, यहाँ पर क्या करूँगा, लिख दूंगा गिट क्लोन और उसके बाद यू आर एल डाल दूंगा, यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा और उसके बाद मैं डाल दूंगा एक फोल्डर का नाम जिसके अंदर ये क्लोन हुआ। तो एंटर मारूंगा तो ये हैरी के अंदर क्लोन करेगा। अगर मैं कुछ नहीं दूंगा तब ये क्या करेगा, एल एस करके दिखाता हूँ, हैरी के अंदर इसने क्लोन किया है। लेकिन अगर मैंने कुछ नहीं दिया होता वो इसी नाम से एक बना देता फोल्डर। मैं जैसे आप लोग को दिखाता हूँ, अगर मैं हैरी नहीं देता यहाँ पर, मैं कंट्रोल प्लस करके थोड़ा बड़ा कर देता हूँ ताकि आप लोग को अच्छे से दिखे ये सब। तो ये देखो यहाँ पर इसने क्या किया, अगर मैं यहाँ पर एल एस करूँ यहाँ पर अभी, तो ये देखो C P P blog folder में क्लोन किया है। तो क्लोन मैंने आप लोग को बता दिया क्या होता है। अब यहाँ पर मैं आप लोग से एक बात करना चाहूँगा और वो ये है कि आप लोग अगर गिटहब फॉर डेस्कटॉप ट्राई करना चाहते हैं तो वो भी आप लोग कर सकते हैं, लेकिन यहाँ तक आप लोग जब तक ये करते करते कंफर्टेबल ना हो जाए, मैं कहूँगा कि आप लोग उसको ट्राई ना ही करें तो सही रहेगा आपके लिए, क्योंकि ये जितना मैंने अभी इस वीडियो में बताया उतना आप लोग को बहुत आगे तक ले जाएगा गिट में, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप लोग मुझ पर भरोसा करो। इतना करके आप लोग को पूरा गिट आराम से you are good to go, आप आराम से अपने प्रोजेक्ट्स में आप इसको यूज़ करना चालू कर दो। कोई एरर आएगा तो सर्च करना, स्टैक ओवरफ्लो ये वो करना, लेकिन अभी के लिए जो है आप जो है यहाँ पर आप रेडी हो चुके हो आप लोग गिट यूज़ करने के लिए।
अगर आप लोगों को और कुछ वीडियोस देखने हैं तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना यार, और इस वीडियो को मुझे बताना कि आप लोगों को गिट में और कौन से टॉपिक्स चाहिए अगर आप लोग गिट को एक बहुत ही एडवांस लेवल पर ले जाना चाहते हैं। लेकिन अभी के लिए जो है ये काम करेगा आप लोगों के लिए। मैं इस वीडियो के साथ एक चीट शीट को इंक्लूड कर रहा हूँ और उस चीट शीट को मैं बताऊँगा नीचे पिन कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में कि कहाँ मिलेगी आपको। तो पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन चेक करना तो मत भूलना आप, और चीट शीट आपको दे दी जाएगी। तो यार अभी के लिए मैं आप लोगों से सिर्फ इतना कहूँगा कि अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आया हो तो मुझे बताओ कमेंट में, कोई भी गिट का डाउट है तो मुझे बताओ, और मुझे ये ज़रूर बताना कि आप लोग जो है अपने गिट प्रोजेक्ट को कहाँ यूज़ करोगे। अब आपने गिट सीख लिया है, अब आप कहाँ इसको इस्तेमाल करोगे, कहाँ इसको अप्लाई करोगे। आप लोग इस चैनल को चेकआउट ज़रूर करना, मैंने यहाँ पर बहुत सारा मसाला डाला हुआ है। अगर आप लोग को अच्छा लगे, आप लोग इन सारे टॉपिक्स में इंटरेस्टेड हैं, पाइथन का कोर्स है मेरे पास, मेरे पास काफ़ी जेंगो का कोर्स है, वीपीएस का कोर्स है, काफ़ी चीज़ें मैंने यहाँ पर मशीन लर्निंग से लेके पाइथन गेम डेवलपमेंट तक और इंटरमीडिएट पाइथन से लेके डेटा साइंस तक सब कुछ बना रखा है। तो आप लोग ज़रूर चेकआउट करना और एक अच्छी लर्निंग रिसोर्स है हिंदी में, मैं कहूँगा आप लोग ज़रूर इसको यूज़ करना। अभी के लिए यार इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.